इस बार क्रिश फोर में क्या क्या चेंजिस देखने को मिलेगे क्या फाइनली कोई मिल गया के बाद क्रिश फोर से होने जा रही है जादू की वापसी नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा सिंग आपका दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिगराद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में सबसे पहले तो राकेश रौशन जी से हमारा एक सवाल है की जादू कहा है 2003 में इस फ्रेंचाइजी की शुरुआत हुई थी जब हमें जादू देखने को मेरा एक दूर गरह से जीवधर्ती पर आता है जो नीले रंका है जिसका नाम सब जादू रखते हैं वो शरीर में बड़े लेकिन उम्र में छोटे रोहित को असीन शक्तिया देता है जिसके बाद वो गजब कर डांस करने लगता है उसकी मसल्स बन जाती है गजब की फाइट करता है जिसके बाद बड़ी ही बेदर्दी से उस एलियन को वापस उसके ग्रह बेज दिया जाता ह जिसके बाद एक पार भी नहीं बुलाए गया हाला कि जब 2006 में इसका सीक्वल आया तो रोही तक ने पापा के पुराने कम्प्यूटर के थो उससे संपर करने की कोशिश करता है और डूर आसमान में कहीं जादू का इस पेश शिप भी नजर आता है लेकिन उसके बाद इसका थर्ड पार्ट भी आया लेकिन उसमें भी जादू का कोई अता पता नहीं था तो फाइनली इसका फूर्थ पार्ट आ रहा है फूर्थ नहीं फूर्थ और फिर दोनों साथ में लेकर आ रहे हैं राकेश रोशन तो एक लीस्ट इस बार तो जादू की वापसी होनी चाले क्योंकि इस बाद से ना आप इंकार कर सकते हैं और ना ही राकेश रोशन जी कि कोई मिल गया जब फिल्म आई थी जितना इंपोर्टेंट रोल डितिक रोशन का था उतना ही इंपोर्टेंट रोल था जादू का क्योंकि जादू के आने से पहले, हालांकि रिटिक रॉशन की बहती एक्टिंग ने सब को बादे रखा था, काफी कॉमेडी भी थी फिल्म में, लेकिन जादू के आने के बादे तो फिल्म में मसाला आता है, जब टुिस्ट आता है, तो इतने इंपोर्टेंट रोल को कोई कै जहां इस बार कहा भी जा रहा है कि फिल्म की कहानी में भी राकेश रोशन चेंजिस कर रहे हैं, क्योंकि इन दिनों जो कोरोना वाइरस की वज़े से पूरे विश्व भर में तहल का मचा हुआ है, और दुनिया नस्ठ होने तक की बात कह दी गई गई, तो ऐसे में राकेश रोशन इस फिल्म की कहानी में चेंजिस कर रहे हैं, तो वो ये भी चेंजिस कर सकते हैं कि पूरी दुनिया खत्म होने वाली है, और जादू अपने ग्रह से आता है और ग्रिश के साथ मिलकर पूरी सृष्टी को बचाता है, ये आइडिया काफी एक्साइटिं रहेगा, य जिसके बाद जादू आता है और ग्रिश के साथ मिलकर उन पूरे जादू से पूरी दुनिया को बचाता है, जैसा कि हमने होलिवुड फिल्म दा फेंटेस्टिक फोर और क्रांस्फोरमस में देखा था, वो फिल्मे भी काफी ब्लॉक्मस्टर हिट थी, या फिर कुछ ऐसा करें कि क्रिश का बेटा जैसा कि आपने खृष्थरी में देखा कि उसके बेटे में भी जन्म ले लिया है और उसमें भी शक्तिया है, तो क्यो ना बाप बेटे की जोड़ी मिलकर पूरी दुनिया को बचा है क्योंकि ऐसा कॉंसट आज तक किसी फिल्म में भी नहीं लिया हाला कि कार्टूनिस्ट फिल्म में ऐसा देखने को मिला है जो हाल ही में रिनीस हुई थी दे लॉयन किंग जिसमें शारुक खान ने भी वोईस ओवर दिया था, तो इस सरह से आप बच्चों का ध्यान भी अपनी और काफी जादा खीच सकते हैं क्योंकि बच्चे इन चीज भागना होता है, कलाबाज या खाने होती है, ना जाने कितनी बार उस लबादे से अपना क्रिश गिरता फिरता बचा होगा, दूसरा इतनी गर्मिया पढ़ती है, मुंबली मिली वो अपनी पत्नी नानी प्रियंका के साथ और बच्चे के साथ रहता है, तो उसे कि ड्रेस में कुछ चेंजिस होने चाहिए, और जैसा कि क्रिश 3 में बेटा भी जन दे चुका है, तो ओव्यसी बात है, दोनों बाप बेटे को तो दिखाया ही जाएगा, तो कुछ अच्छी से यूनीक सी ड्रेस इस बार राकेश रॉशन ला सकते हैं, और ये भी सभी जान आपने स्पीडी बर्ड का आइडिया लिया, दूसरी फिल्म में आपका विलन भविश्य में देखने वाली मशीन बना बेठा, इसे भी दो-तीन से जादा हॉलिवोड फिल्मों में देखा जा चुका है, तीसरी फिल्म में आपने कमाली कर दिया, आप म्यूटेंट लिया है अब एक्समेन मुल्वरीन का कॉंसिप्ट कहां फिट होता है एक सोलो सूपर हीरो वाले काल में, कोशिश करिए कि इसे बैटमेन सिरीज की फिल्मों जैसा बनाएं, जहां बहुत जादा वीजूल एफेक्ट की ज़रूबत नहीं, बैटमेन सिरीज में क्रिस्टोफर नोलन फिल्में बनाएं, कुछ वैसा वैसा अगर व्यसकों को नहीं बच्चों को ही टार्गेट करना है, तो हल्क वाले मैनरिजम डाल दो खृष में, आइरन मैन वाले वर लाइनर भी बहुत अच्छे लगेंगे, अब चूंकि शप्तियों के मामले में वह थोर्ज ऐसा है, तो क क्या अच्छे चेंजिस किये जा सकते हैं स्टोरी को और इंट्रेस्टिंग बनाने के लिए, आपके भी दिमार्ग में कुछ आयास तो जरूर होगे, तीन-तीन फिल्में इसकी आप भी देख चुके हैं, तो अब क्रिश फोर और क्रिश वाइफ में आप क्या नया देखने क क्रिश फोर में किस किरदार की 17 साल बाद होने जा रही है वापसी, क्रिश फोर कब तक सिनेमा घरों में देखने को मिल सकती है, कहां से आते हैं ये एलियन्स, हमारे बीच क्या रहते हैं एलियन्स, कितने प्रकार के होते हैं ये एलियन्स, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है करिमत उमर आपका दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में रितिक रोशन के करियर की सबसे एहम फ्रेंचाइजी क्रिश की चोथी किस्त का इंतजार उनके फैंस को बेसबरी से है क्रिश फोर की तैयारियों को लेकर अक्सर खबरे आती है जिनसे पता चलता है कि निर्देशक राकेश रोशन अपने राइटर्स के साथ चोथी किस्त को दमदार बनाने में जुटे हैं इसी क्रम में अब एक ऐसे किरदार की वापसी की बात सामने आई है जिसकी वजह से ये फ्रेंचाइजी शुरू हुई थी ये कि इस रोशन क्रिश फोर में एलियन जादू को वापस लाने पर विचार कर रहे हैं इस आइडिया को लगभग लॉक कर दिया गया है कि 17 साल बाद फिल्म की कहानी में जादू की वापसी होगी जादू एक एलियन है जो नीले रंका है और उसके पास सूपर पावर्स है इस फ बात करें कि क्या एलियन हमारे बीच में ही रहते हैं तो आपको बता दें कि एलियन हमारे बीच अद्रश्य तोर पर मौजूद हैं उनकी नजर लगातार हम सभी पर हैं और भविश्य में वो समय भी आएगा जब यह एलियन मानवों से इंटरब्रेडिंग कर सकते हैं जिसस नई सूपर ह्यूमन प्रजाती सामने आएगी सुनने में ये बात आपको बेतुकी और बेसिर पैर की जरूर लग रही होगी लेकिन इसे कहने वाला ऑक्सफोर्ड का जाना माना विज्यानिक है इनफेक्ट उन्होंने अपनी नई किताब में ये दावा करके विज्यानिक ज और ग्लोबल वाब्मिंग से प्रत्वी के खत्म होने का संकट सामने आएगा तब एलियन्स के जरिये इंटर ब्रीडिंग से उत्पन प्रजाती इस दुनिया को बचाएगी और जिस शक्स ने ये किताब लिखी है उनका नाम है डॉक्टर यांग एच चैई डॉक्टर से वो ये बात कह रहे हैं लेकिन अब उन्होंने अपने द्रश्टी कौन को पुखता करने के लिए एक किताब ही लिखती जो काफी जादा चर्जा में है एप्रिल 2018 में डॉक्टर चैई ने इस पर आक्सफोर्ड में एक डिबेट भी बुलाई उनकी ये किताब कोरियाई भ प्रजातियों का विद्वन्श हो लिहाजा यहां पर वो मानवों के साथ इंटर ब्रीडिंग से नई हाइब प्रजातियां पैदा करेंगे ये प्रजातियां प्रित्वी पर रहेंगी हाला कि ये अद्रश्य होंगी और अपना काम करती रहेंगी कुछ ऐसी ही बात मार्च म पैरिस में हुई विग्यानिकों की एक मीटिंग में भी दोराई गई M.E.T.I.E. इंटरनेशनल मीटिंग में कुछ विग्यानिकों ने कहा कि एलियन्स हम से कई अधिक चालाग हैं वो जान बूच कर खुद को बाद एलियन्स इंसानों की हर गतिवीदी पर नजर रखे हुए हैं शायद वो भी प्रत्वी में कोई उथल पुथल नहीं करना चाहते दर असल 1950 के बाद से ही पैरिस में हर दूसरे साल मैसेजिंग एक्स्टर टेरेस्ट्रियल इंटेलिजेंस की मीटिंग होती है जिसमें इस बारे में शोद कर रहे विज्ञानिकों का जमावडा लगता है डॉक्टर चैई अपनी किताब में कहते हैं कि एलियन्स जिस समय प्रत्वी पर पहुंचे हैं और हम सब के बीच अद्रश्य होकर मौजूद हैं उस समय से प्रत्वी क्लाइमेट चेंज, न्यूक्लियर हतियारों और अन्या बड़ी दिक्कतों से गुजर रही है वो ये भी कहते हैं कि हो सकता है कि जब प्रत्वी से मानव सभ्यता खत्म होने की कगार पर हो तब एलियन्स यहां अपने हाइब्रीड प्रोजेक्ट की शुरुवात करें किताब में ये तर्क भी दिया गया है कि अगर हम अभी कलाइमेट चेंज पर काम करना शुरू करते हैं तो ना केवल खुद को बजा सकते हैं बलकि एलियन्स को गलत भी साबित कर सकते हैं अब अगर बात करें कि एलियन्स कितने प्रकार के होते हैं तो डॉक्टर चेई मानते हैं कि चार तरह के एलियन्स हैं छोटे कदके और लंबे पतले और साब जैसी आँखो वाले और कीडे मकोडो सरीखे एलियन्स उनका कहना है कि सबसे उंचे करम में कीडे सरीखे एलियन्स सबसे उपर होते हैं जो अपनी निचली रैंक को ओर्डर देते हैं उनका ये भी मानना है कि सभी एलियन्स हाईब्रीड प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं पिछले कई दशकों से प्रत्वी के वायू मंडल में उड़ती हुई अजीबो गरीब उड़न तश्तरी नुमा चीजे देखी जाती रही है। वाशिंग्टन टाइम्स ने हाल ही में इस बारे में एक रिपोर्ट प्रकाशित की थी जिसमें कहा गया कि कई बार मिलिटरी के खासे अनुभवी और प्रशिक्षित पाइलिट्स ने ऐसी तेजी से उड़ती हुई गोलाकार चीजों को देखने का दावा किया है जिने कतई हल के में नहीं लिया जा सकता सबने इसके बारे में अलग-अलग तरीके से बताया कुछ ने इसे गूमता हुआ का कुछ ने कहा कि उन्होंने कुछ सफेद चीज देखी है वग्यानी कब कहने लगे हैं कि अगले एक डेर दो दश्कों में एलियन से प्रत्वी वासियों का या तो संपर्क हो पाएगा या उनसे मिलना संभव हो पाएगा इनसान बरसों से एलियन की तलाश कर रहा है कभी उसकी तलाश के लिए दुर्बीन की मदद ली जाती है तो कभी अंतरिक्ष में दुर्बीन और यान भेज कर उसे तलाशा जाता रहा है बहुत दिनों से धर्ती से रेडियो तरंगे भी भेजी जा रही हैं इनफेक्ट नासा और दूसरी बड़ी स्पेस एजेंसियों का मानना है कि मंगल पर पहले जीवन था उनका ये भी कहना है कि हमारे इसी सौर मंडल से ही आते हैं एलियन्स नासा के ग्रह विज्ञान विभाग का कहना है कि सौर मंडल मे चार जगहों पर संभावित जीवन हो सकता है उनका तैशुदा तरीके से मानना है कि मंगल पर पहले जरूर जीवन रहा होगा इसके अलावा तीन उपग्रहों टाइटन, यूरोपा और एंसेलडस पर जीवन की संभावना है तो क्या एलियन के साथ साथ इन सभी चीजों को प्रा से खत्म होगी और एलियन्स और कृष पूरी प्रत्वी को पूरी मानव प्रजाती को बचाएगा तो क्या यही सब फिल्म में दिखाया जाएगा अगर दिखाया जाएगा तो वाकर एक्साइटिंग रहेगा और आपका क्या कहना है इस बारे में क्या आपको भी इन स साथ चौतिक किस्त को बड़ा दमदार बनाने में जुटे हैं इसी क्रम में एक ऐसे एहम किरदार की वापसी की बात सामने आई है जिसकी वज़ा से ये फ्रेंचाइजी शुरू हुई थी ये किरदार है जादू जी हाँ वही एलियन जिसकी शक्तियों ने मंद बुद्धी र जादू की वापसी होगी वैसे भी क्रिश्थ 3 में रोहित महरा की डैथ हो चुकी है लिहाजा जादू को फिर से बुलाने का ये पौफेक्ट समय होगा जादू की वापसी को बहतर स्तर पर दिखाने की तैयारी चल रही है मुंबई मिरर से बातचीत में भी रितिक ने जादू के साथ कुछ कर सकती है जादू एक एलियन है जो नीले रंग का है उसके पास सूपर पावर्स है इस फ्रेंचाइजी की पहली फिल्म कोई मिल गया में देखा गया था कि सयोगेवश धर्ती से संपर्क होने के बाद एलियन आता है भोला भाला रोहित उसे चिपा के र आये थे वैसे जादू पर बच्चो के चैनल निकलोडियन पर 2004 में एक एनिमेशन कम लाइब सीरीज आ चुकी है जिसका नाम था जे बोले तो जादू कोई मिल गया 2003 में रिलीज हुई थी इसका सीक्वल क्रिश 2006 में आया था जिसमें रितिक रोशन ने डबल रोल निभाया रोहित महरा और उसका बेटा क्रिश जो खुद सूपर पावर से लैस होता है फ्रेंचाइजी की तीसरी फिल्म क्रिश 3 2013 में आयी थी दूसरी क्रिश कभी नहीं आयी क्योंकि क्रिश को ही क्रिश 2 मान लिया गया क्रिश 4 और 5 को लेकर राकेश रोशन ने जो आईडिया निकाला है क्या वो रिकॉर्ड्स तोड़ सकता है शारुख खान का क्रिश से क्या रिष्टा था और क्या होने जा रहा है क्रिश 4 की कहानी कहां तक लिखी जा चुकी है और तोंद से 6 packs, abs तक का रितिक रोशन का ये स सफर आप वोड़ी और दिमाग में कैसे आग लगा देगा नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है गरिमा तोमर आपका दिल से स्वालत है हमारे चैनल बॉलिगराद स्टूडियोस की एक और नई वीडियो में राकेश रोशन ने 2003 में कोई मिल गया से ये शुरुआत बाद में इसक दिमाग बच्चे जैसा ही रहता है और इस वजह से उसे सब सताते भी बहुत हैं लेकिन एक दिन एक एलियन धर्ती पर आता है जादू वो जादू रोहित को असीम शक्तियां दे कर जाता है दूसरी और तीसरी फिल्म रोहित के बेटे के बारे में होती है चूंकि रोहित की मा कृष्ण की भक्त होती है और रोहित को शक्तिया देने वाले एलियन जादू का रंग भी नीला होता है इसलिए उसका नाम रखा जाता है कृष्णा अपने पिता की तरह उसमें भी असीम शक्तियां होती है और जब वो मास्क पहन कर लोगों की मदद करने उतरता है तो कह क्रिश इसे क्रिश सिरीज में ताजी हल चल रही है डायरेक्टर राकेश रोशन निगोशना कर दी है कि वो एक साथ दो दो फिल्में बनाने जा रहे हैं क्रिश फॉर और फाइब तो हम बात करेंगे इन दोनों फिल्मों में आपको क्या देखने को मिलेगा नवाजुदिन सि इन फिल्मों में दिख सकते हैं जी हां कुछ रिपोर्ट्स में ऐसा कहा गया है अगर उनकी कास्टिंग फाइनल है तो अभी तैन नहीं है कि वो किस रोल में नज़र आएंगे च्यूंकि सल्मान की किक में विलन बने थे नवाजुदिन सिदीकी और उन्होंने बहुत बहतर किया था तो लगाने वाले शायद ये कयास लगा सकते हैं कि वो विलन की भूमिका में दिखे लेकिन अभी कुछ कंफर्म नहीं है इन फिल्मों में सूपर हीरो के रूप में दिखने जा रहे हैं रितिक रोशन की कॉस्ट्यूम डिजाइनर और स्टाइलिस्ट गैविन मिग हो सकते हैं इन्होंने ही क्रिश्थरी में कंगना के किरदार काया के कपड़े डिजाइन किये थे जो रबर लेटेक्स से बनाए गए थे इन दोनों फिल्मों के स्टन्ट और स्पेशल एफेक्ट्स के लिए इंटरनेशनल क्र्यू बुलाए जाएंगे देखना होगा कि राक दोनों फिल्मों में एक नई एक्ट्रिस की एंट्री होने वाली है इससे पहले क्रिश्थ सिरीज की फिल्मों में प्रीती जिंटा और प्रियंका चोपड़ा जैसी फीमेल लीड रही है अबकि कहानी क्रिश्थ के बेटे से शुरू होगी तो उसके लिए किसी नई हिरोईन को लिया जाएगा चूंकि दो फिल्में एक साथ बन रही है तो सिरीज की बाकी फिल्मों के उलट कहीं नई चेहरे इन में नज़र आएंगे अभी दोनों फिल्मों की स्क्रिप लिखी जा रही है सिरीज की पिछली फिल्मों की राइटिंग टीम में हनी इरानी, रॉबिन राकेश रोशन, सचिन भॉमिक, संजय मासूम, आकर्श खुराना जैसे लोग रहे हैं इस बार स्टोडी, स्क्रीन प्ले और डायलोग्स किसके होंगे ये भी अभी पता नहीं सब हाइटिया हुआ है अब रितिक रोशन के बारे में तो क्या कहें उनको ग्रीक का गोड कहा उनकी परस्नालिटी, उनके सिक्साब्स, लोक्स, उनका दांस, उनके स्टंट, उनके मुव्स, सब कुछ सूपर हित है बॉलिवुड में ही नहीं, ऑलिवुड में, इंटरनेशनल लेवल पर उनको बहुत ही जादा हैंसम एक्टर के रूप में देखा जाता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि वो हमेशा से ऐसे नहीं थे जी हां इसके पीछे उनकी बहुत महनत है यूट्यूब ट्रेंडिंग से लेकर सोचल मीडिया पर एक वीडियो चाया हुआ है ये वीडियो है रितिक रोशन की ट्रांसफोर्मेशन के बारे में प्रेडियूसर डायरेक्टर के साथ मीटिंग चल रही थी रितिक ने कहा कि वो इस फिल्म में काम करने के लिए तयार नहीं है फिर अंदर गए अपनी बॉड़ी की फोटो खीच कर मीटिंग में लाए जिससे देखने के बाद आदित्य चोप्रा और सिधार्त आनंद की हवा खिसक गई तरसल रितिक रोशन को स्लिप डिस्क हो गया था जिसकी वज़े से उनका वजन बढ़ गया उपर से पिछले दिरों उन्होंने सूपर 30 फिल्म की थी जिसके लिए उन्हें अपना वजन बढ़ाना भी था उसके बाद उनके हिस्से आई वार जिसके लिए उन्हें अपने शरीर और दिमाग से युद करते हुए शेप में आना था वहां से शुरू हुआ छे महीने का ये सफर जो वार फिल्म और उससे कहीं आगे तक चलता रहा लोग बड़े आराम से बोल देते हैं कि इन्हें तो सिर्फ बॉडी दिखानी है लेकिन उस बॉडी को दिखाने लायक बनाने के लिए किन चीजों से होकर गुजरना पड़ता है वो आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा ये वीडियो सिर्फ बॉडी बिल्डिंग के बारे में नहीं है ये उस कैरेक्टर के बारे में हैं जिसे लोग रितिक रौशन के नाम से जानते हैं और वो बनने के लिए रितिक रौशन को क्या-क्या करना पड़ता है रितिक फिजिकल ट्रेनिंग के साथ साथ खुद को मोटिवेट करते हुए चलते हैं जो इस वीटियो में कमेंटरी वाला फील डालता है किसी वीटियो को बना देना बड़ी आम बात है लेकिन उससे इंफ्लूएंस होकर किसी से कुछ लिखवा देना बहुत बड़ी बात है आपको इसमें रियल रितिक दिखेंगे हो सकता है वो उस खांची में फिट ना हो पाए जो आपने अब तक रितिक रोशन के नाम पर अपने दिमाग में गढ़ रखा था लेकिन आप जो देखेंगे वो आपके दिमाग में उनकी एक नई इमेज जरूर गढ़ देगा जो काफी पॉजिटिव होगी और शायद इस वीटियो का मकसद भी यही है यह वीटियो एक बड़ी परसनल जर्नी है और उस जर्नी को पूरी दुनिया के साथ शेयर करना बड़ी बहादूरी की बात है फिल्म सुल्तान में सल्मान खान का एक सीन है जहां वो आईने के सामने खड़े होकर अपना बाहर निकला पेड़ देखकर रोते हैं सल्मान उस सीन को करने के लिए बिलकुल तयार नहीं थे क्योंकि उन्हें दुनिया ने कभी वैसे नहीं देखा हमेशा फिटनेस आईकन माना उससे बड़ी बात ये कि सल्मान ने खुद को कभी वैसे नहीं देखा ऐसे में खुद को मैंटली उस चीज के लिए तयार करना चैलेंजिंग पार था लेकिन वो सीन सिर्फ फिल्म में है सुल्तान की मेकिंग के तमाम वीडियो उपलब्ध हैं उसमें उस पूरे किस्से का जिक्र है कि सल्मान कैसे ये सीन करने को रेडी हुए लेकिन उस सीन से जुड़ी कोई तस्वीर नहीं है ये वही सल्मान है जिनूरी रितिक रौशन को उनकी पहली फिल्म से पहले बौडी बिल्दिंग की ट्रेनिंग दी थी हम इस बात से कुछ साबित करने की कोशिश नहीं कर रहे हैं बस दो कॉंट्रास्ट केरेक्टर आपके सामने रख रहे हैं वापस शेप में आने के बाद रितिक रौशन ने कहा अगर ये फिल्म पिट जाती है अगर मैं वहाँ नहीं पहुँच पाता जहां मैं अभी हूँ कम से कम इस दोरान मैं ने वो तो किया जो मैं करना चाहता था ये 6 महिने का ट्रांसफोर्मेशन मैंने एंजॉउई किया नहीं बना बोडी तो नहीं बना ठीक है 6 महिना एंजॉई किया मैंने वेल ये वही परसनल पुट है जिसके बाद हम अभी थोड़ी देर पहले कर रहे थे इतनी महनत करने के बाद ये आदमी फिल्म वार में अपने इंट्रो सीन शूट से पहले चहरे पर अपने हातों से मेक अप करके जूरियां लाता है ताकि उसका खिरदार फिल्म में उम्र दराज और अनुभवी दिख सके और फिर अपने बच्चों के बारे में बात करते हुए भी रितिक रोशन ने कहा मैं अपने बच्चों को हमेशा सिखाता हूँ कि तुम्हें खुद पर गर्ब करना चाहिए कि तुमने किसी भी काम में अपना बैस्ट दिया है तुम्हें सिर्फ वही करने की जरूरत है मैं उनसे ये नहीं पूछता कि वो first आए, second आए या last आए क्योंकि मुझे फर्क ही नहीं पड़ता और मुझे वाक्यी फर्क नहीं पड़ता मैं उनसे पूछता हूँ कि क्या तुमने सारा खुन पसीना उस काम में लगा दिया है अगर उनका जवाब हाँ है तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि बस वही करने की जरूरत है लाइफ में और क्या कर सकते हो तू सिर्फ इमानदारी के साथ महनत करते जाएं सफलता तो आपके कदम खुद बख खुद चूम लेगी तो दोस्तों आप रितिक रोशन की इन बातों से कितना सहमत है और आपको कितना बेसबरी से इंतिजार है इस सूपस्टार की आने वाली फिल्म को लेकर क्रिस फोर और फाइव को बनाने को लेकर राकेश रोसन ने जो सोच लगाई है क्या वो रिकार्ड तोड सकती है तलाक के 6 साल बाद क्यों साथ आये रितिक और सुजेन खान हिंदी सिरेमा की अब तक की सबसे बड़े बजट की फिल्म क्यों होने जा रही है क्रिस फोर और क्रिस फाइव क्रिस फोर को अंग्रेजी में बनाने की प्लानिंग क्यों की जा रही है मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉले गराद के फिल्मी गलियारेन राकेश रोसन नई फिल्म ला रहे हैं क्रिस फोर और फाइव राकेश रोसन ने 2003 में कोई मिल गया से शुरुआत की थी बाद में इसकी दो सिक्वल फिल्में क्रिस 2006 और क्रिस 3 2016 में आई इसी क्रिस रीज में ताजी हलचल हो रही है डारेक्टर राकेश रोसन ने घोस्रा कर दी है कि वे एक साथ दो फिल्में बनाने जा रहे है क्रिस 4 और क्रिस 5 यही नहीं राकेश रोसन अब फिल्म क्रिस 4 को अपनी पिछली फिल्मों से कहीं बड़े अस्तर पर फिल्माने की तयारी कर रहे है क्रिस फोर के कुछ आइक्संद्रिस फिर से लिखे गए है और इनका अस्तर रितिक के फिल्म वार के बरावन ले जाने का फ्रेश्टा किया गया है बदाया जा रहा है कि सीनियर रोसन ने अपने इस फिल्म का बजट धाई सो क्रोन रूपए के करीब रखा है और ये हिंदी सिनिमा की अब तक की सबसे बड़े बजट की फिल्म होने जा रहे है यही नहीं क्रिस फोर का अंग्रेजी संस्क्रण भी बनेगा और इस बार इसका लोग पूरी तरह इंटरनेशनल बजार के मुताबिक रखा जाएगा क्रोना की वज़ा से क्रिस फोर और क्रिस फाइब की कहानी में और भी चेंजिस किये जा रहे है मेकर्स क्रोना का फाइदा उठा करके इसके स्क्रिप्ट को आउट टाइट कर रहे है और इसका स्कीन प्ले कहा जा रहा ही कुछ सीन का फिर से लिखा जा रहा है क्रोना की वज़ा से सब लोग घरों में बंद हैं, क्योंकि अगर 2021 देखना है, ते 20 दिन घर में ही बिताना पड़ेगा, इसी समय रितिक रोष्टन एक इंस्टाग्राम पर पोस्ट करते हैं, इस पोस्ट में एक फोटो है और साथ में लंबी चौणी प्यारी बाते हैं, उस फोटो पर नजर आ रही है रितिक की एक्स वाइफ सुजयन खान, वो वापस रितिक के साथ आ गई है, अगले 21 दिनों के थी, ताकि इतने लंबे समय तक उनकी दोनों बच्चे मम्मी या पापा से मिल रहे हैं, पहले रितिक का वो इंस्टाग्राम पोस्ट देखिए, फिर हम इसमें लिखी बातों को शाट में समझाते हैं, बेसेकले अपने इस पोस्ट में रितिक पता रहे हैं कि एक पिता के तौर पर इस देश बापी, लॉकडाउन के दौरान अपने बच्चों के साथ ना रह पाने के बारे में कोश सोच भी नहीं सकते, एक माता पिता जो आधि-ाधि, कश्री रखते हैं, उनके लिए समस्या ये है कि दूसरे के अधिकार छेत में दखल दिये बिना वो अपने बच्चों के करीब कैसे रह सकते हैं, रतिक इसमें आगे जोडते हैं, ये सुजयन मेरी पूर पतनी की तस्वीर है, जिन्होंने टेंप्रेरी तौर प के लिए बनाएंगे, सुजयन खान पेसे से इंटेरियर डिजाइनर है, वो बॉलिवूड एक्टर और फिल्मेकर संजय खान की बेटी लिए, दिसम्बर 2000 में रितिक और सुजयन की साधी कुई, इस कपल के दो बेटे हैं, रहान और रिदान, 2014 में रितिक और सुजयन ने आ बिहार बेस्ट, मैथमेटिसियन अनन्द कुमार की बायोपेक शुपर्थाटी जिसे क्रिटिक्स ने पसंद किया, और वार जिसमें वो टाइगर स्राफ और वानी कपूर के साथ दिखाई थे, वार 2019 की सबसे कमाओ हिंदी फिल्म साबित हुए, अब क्रिस 4 और क्रिस 5 पर क क्या कहा, शराबी लड़कियों को फिल्मों में स्ट्यूरियो टाइप्स क्यों दिखाया गया है, स्फोर का टीजर कब आ रहा है, मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉले गरात के फिल्मे गलियारे में, इस लाकडाउन के खत्म होते ही राकेस रोजतन क्रिस 4 के शूटिंग की तरज पर आप परग्रा से एक प्यारे से जीव को भारत के कसोली में ले आए, वो नीला था, उसने हमारे सरीर में बड़े, लेकिन उम्र में छोटे रोहित को अनूठी सक्तिया दी, फिर वो गजब डांस करने लगा, डौले शौले निकल आए, क्या फाइटिंग करता थ लेकिन उसी जादू को आपने बेदर्दी से उसके गराह तो वापस भेजा, लेकिन एक बार फिर धर्ती पर नहीं लाए, एक बार खाने पर भी नहीं बुराए, हाँ, 2006 में आई सिक्वल क्रिस के एंड में आपने हमें उम्मीदों से भर दिया, कि जब रोहित ने अपने प पेटे के साथ खेलने के लिए ही दो सीन डाल दीजे, क्रिस को आप डाइनासोर के काल में डाल सकते, जैसे टांसफॉर्मर्स की लेटेस्ट फिल्म में मसीनों के डाइनासोर ये लोग बड़ी चलांकी से ले आए, आप भी ला सकते हैं, जंगलों के बीच कहीं सूटिंग कर लेना, अभी फरहान अक्तर ने भी तो मेगाले में की थी, वहाँ डाइनासोर नकली भी नहीं लगेंगे, और कॉंसेट के हिसाब से भी ये स्विल वर्ग वाला मामला है, कोई मिल गया में हमने एटी वाला आइडिया लिया, इस बार जुरासिक पार्क वाला मज़ा आएगा, इस बार हॉलिवड की किस सूपर हीरो फिल्म से प्रिना लेने जा रहे हैं, गम्हीरतार से सोचना, पहले फिल्म में आपने स्विल वर्ग का अटिया लिया, दूसरी फिल्म में आपका बियन भविस्त में देखने वाली मसीन बना बैठा, इस से भी दो ती में क्रिश्टोफर नोलेन ने फिल्म बनाई, कुछ हो ऐसा, अगर बड़ों को नहीं तो बच्चों को ही टार्गेट करना है, तो हल्क वाले मैं रिजम डाल दो, क्रिस्प में, आरेन मैं वाले वन लाइनर भी बहुत अच्छे लगेंगे, चुकि सक्तियों के मामलों में व थापिस सत्थ है, लड़कियों से जुड़े तमाम इस्ट्यो टाइप्स यानि पूर्वा ग्रहों को इसी तरह बार-बार दोहरा कर सच बना दिया जाता है, लड़कियां किस तरह सराफ हैंडल नहीं कर पाती, इसका नुमाइस बार-बार हमारे फिल्मों में होती है, जैसे दिल वाले दुलहनियां ले जाएंगे में काजोल, जरासा जूमलू मैं, गाते हुए दिवानों की तरह नाचने लग, कल हो ना हो में वैसे सीरियस रहने वाली नैना, यानि प्रिती जिंटा, अचारक जैकेट उतार कर नाचने लग, अगली और पगली के गीत मैं टल्ली हो अगर सीर में लड़की हो, तो लड़की क्यों पी रही है, हमेशा उसका बैक ग्राउंड दिया जाएगा, उदास होगी, ब्रेक अप हुआ होगा, या अपनी कामुकता जाहिर करने का कोई जरिया खोज रही होगी, जैसे कार्थिक कॉलिंग कार्थिक का एक सीरियन है, सोना है ही नहीं कि लड़की सराब पीएगी, ऐसा रियल लाइप में भी होता है, जब भी एक लड़की, एक और लड़की या लड़कों के ग्रुप के साथ जाती है, वेटर भी बार वाला मेनू पुरुस के सामने रखता है, फिल्मों में सराब पीकल लड़कियों को कभी नॉर पीएगी, ये ज़री होता है, इसलिए हीरोईन के सराब पीते वक्त या उसके बाद हीरो का होना बहुत ज़री है, हीरो के ये काम, लड़की को पीने से रोकना, फिर भी वो ना रुके और बेहत नसे में हो तो उसे थामना, नसे में जब वो कामुकता जाहिर करने लगे, त इसलिए सराबी लड़कियों के रेप होते हैं, लगातार फिल्मों से ही हमें बताया जाता है, कि सराब पी हुई लड़की का शरीर अलेवल होता है, वो खुद पर काबु खो चुकी होती है, ऐसे में लड़के तो उसकी और आकरसित होंगे ही, खास कर तम, जब लड़की न 90 फिस्दी गुराह कर चुकी होती है, रेपिस्ट को बस बचा हुआ, दस प्रिस्यत काम करना होता है, आउट आफ कंट्रोल लड़कियां, मर्स्डीज गारी से चल रही नसे में धोत लड़की ने बाइक को टक कर मारी, सराब पी कर लड़कियों ने बस उलुकी की, भुद खो कर लड़ती रही, खुले मैदान में जज़बात बाहर आए, ये कुछ लाइन से न्यूज टीवी के उन प्रोग्राम से, जो नसे में जगडा करती लड़कियों पर बने हैं, ये कम है, ऐसे प्रोग्राम हर तीसरे चौते दिन किसी ना किसी न्यूज चैनल पर द सामा करते हुए पूरा देश देखता है, कि देखें क्या हरकत करेगी, बिखरे बाल होंगे, छोटी ड्रेस होगी, कूत फांद करेगी, तो उसकी बॉड़ी का अच्छा लुक मिलेगा, औरत और सराब, भासा, कला और साहित में औरत के जीवन में सराब की भूमका नहीं है, जिस औरत के जीवन में सराब की भूमका है, वो एक अपवाद है, शराब और और औरत की भूमका एक साथ पुरुस की जीवन में दर्ज होती है, बड़ी सहिस्ता के साथ सराब और शवाब, जैसे फ्रेज इस्तमाल करते हुए हम भूल जाते हैं कि इस भासा के केंद में और अस सराब पिने वाली नहीं होती, या तो वो पिलाने वाली होती है या फिर पिने की वज़ा होती है, इसलिए वो शेरो शायरी में या तो शाकी के तौर पर दर्ज है या प्रेमका के तौर पर। अब क्रिश फोर मूवी की कहानी इन सारी वर्जिनाओं को धोस कर देगा क्योंकि राकेस रोसन क्रिश फोर की कहानी में एक ऐसा किरदार लिख रहे हैं जो लड़कियों के देखने का नजरिया बदल देगा क्रिश फोर में क्यों नजर नहीं आएंगी प्रियंका चोपडा किस एक्ट्रेस ने छिनी प्रियंका चोपडा की जगा क्रिश फोर की जिहां दोस्तों एक बार फिट से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल बॉलीग्राद स्टूडियो की इस नई अपडेट में क्रिश फोर का लोग बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं बॉलीवूड एक्टर रितिक रोशन ने हाली में फिल्म वाट से कमाई के कई रिकॉर्ड तोड़ दिये थे और रितिक रोशन एक बार फिर अपनी फेमस फ्रंचाइजी क्रिश के जरिये बड़े परदे पर दिखाई देने वाले हैं खास बात ये है कि इस बार उनकी फीमेल जोडीदार होंगी कोई और नहीं बल की दीपिका पादू कोण और उसी जोडी को परदे पर देखने के लिए लोग लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं फिल्म क्रिश फोर के लिए दीपिका पादू कोण और रितिक रोशन की बात फाइनल हो जाती है लेकिन ऐसा नहीं हुआ हालांकि अब क्रिश फोर की जोड़ी से इंतिजार खत्म हो सकता है एक रिपोर्ट के अनुसार दीपिका का क्रिश फोर में आना लगभगते है हालांकि अभी तक दीपिका पादू को लेकर कोई आधिकारिक घोशना नहीं की गई है रिपोर्ट के अनुसार पियंका चौपडा पहले सभी क्रिश फिल्मों में नजर आ चुकी है और पिछली बार कंगना रानोट भी रिपिक रोशन के साथ दिखाई दी अब माना जा रहा है कि इस बार दीपिका पादू को फिल्म का हिस्सा होंगी रितिक और उनके पितार राकेश रोशन दीपिका को इस रोल के लिए लेना चाहते हैं लेकिन दीपिका का रोल उनकी मौझूदगी के काबिल होना चाहिए तबी वो इस फ्रंचाइजी का हिस्सा बनने के लिए राजी होंगी बता दे की क्रिश की तीन फिल्म में आ चुकी है हर बार कहनी को आगे बढ़ाया जा रहा है दरसल क्रिश की शुरुआत फिल्म कोई मिल गया से हुई थी जिसके बाद से फिल्म लगातार आगे चल रही है अब भी फिल्म की शूटिंग और रिलीस डिट को लेकर कोई जानकारी सामने नहीं आई है तो दोस्तों आपको क्या लगता है क्या इस बार क्रिश 4 में रितिक रोशन के साथ आप इस बार दीपिका पादुकोर को देखना पसंद करेंगे या पहले की तरह पुरियंका चोप्रा को हम सब के पसंदीदा सूपर हीरो क्रिश यानि की इरितिक रोशन जल्द ही धमाका करने जा रहे है जी हां लगता है वार और सूपर थर्टी फिल्म की सफलता का कुछ जादा ही जोश उभराया है उनमें तब ही तो लगतार फिल्म में साइन करते चले जा रहे हैं तो उनके पिता राकेश रोशन क्रिश फोर को दमाकेदार बनानी की त्यारी में लगे हो हैं जिसकी वज़े से कुछ ना कुछ फिल्म से जुड़ी ऐसी खबर सामने आती हैं कि लोग एकसाइटमेंट में पागल हो जाते हैं अभी हाल ही में पता चला कि फिल्म के विल्म खुद रितिक रोशन होने वाले हैं अगर इस बात पर विचार किया जाए कि फिल्म के विल्म और हीरो दोनों रितिक रोशन होंगे तो अगर फिल्म की एकसाइटमेंट और फिल्म में एंटर्टेनमेंट का लेवल ही नहीं रहा तो क्या मज़ा आएगा फिल्म का शायद यही वज़ा है कि इस बात को ध्यान में रखते हुए विलन की भूमिका के लिए नवाज उदिन सिद्धिकी से भी बात चीत चल रही है क्योंकि उन्होंने कहीं फिल्मों में अच्छे विलन की भूमिका निभाई है किक में उन्होंने दमदार भूमी का निभाई थी सल्मान खान के ओपोसित वही क्रिश फ्रेंजाइजी की आने वाले फिल्म के एक्शन की भी बात करें तो वो भी काफी बड़े स्तर पर इस बार होने वाला है एक्शन सीन कॉरियोग्राफ करने के लिए हॉलिबुड के एक्शन डारेक्टर्स को लाया जाएगा फिल्म में काफी जबरदस्त एक्शन होगा क्रिश फोर को बड़े स्तर पर बनाया जा रहा है ताकि बॉक्स ओफिस पर भी फिल्म बड़ा धमागा कर सके सभी जानते हैं कि इस फ्रेंचाइजी की रिलीज हुई अब तक सभी फिल्मों ने बॉक्स ओफिस पर तहल का मचाया है और रितिक रोशन को सभी ने खूब पसंद किया है और दिल्चस्ब बात तो ये है कि जब से दर्शकों को इस बारे में पता चला है कि विलन की भूमिका में रितिक रोशन नजद आएंगे उन्होंने पोस्टर्स उनके लुक क्रियेट करने भी शुरू कर दिये हैं लगातार पोस्ट पर पोस्ट की जा रही है और काफी अच्छा लुक भी दिया है उन्होंने अपने सूबस्टार को यानि कि रितिक रोशन को तो दूसरी और दर्शकों की रूची इस फिल्म में जादा इसलिए भी है क्योंकि राकेश रोशन इसे बाहुबली की तरज पर बनाने वाले हैं यानि कि दो फिल्में एक साथ शूट की जाएंगी और बाहुबली की तरह ही एक साल के अंतराल में रिलीज भी की जाएगी और जहां पुरानी फिल्मों में प्रीति जंटा और प्रियंका चोपरा जैसी फीमेल लीड एक्ट्रस रही है तो इस बाल किसी न्यू कमर की एंट्री होने वाली है वहीं अब की कहानी कृष के बेटे से शुरू होगी तो उसके लिए किसी नई हिरोईन को तो अवश्य लिया जाएगा चुंकि दो फिल्में एक साथ बन रही हैं तो सिरीज की बाकी फिल्मों के उलट कई नए चेहरे भी नज़र आएंगे साथ ही ये भी सुनने को मिला कि फैंस चाहते हैं कि रितिक रोशन खुद विलन की भूमी का निभाए इसलिए तो उन्होंने पोस्टर भी बनाने शुरू कर दिये हैं तो क्या आप भी चाहते हैं कि रितिक रोशन ही खुद विलन की भी भूमी का निभाए क्या आपने भी कोई पोस्टर बनाया है हमारे साथ शेयर जरूर करें ये वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजेगा और देखते रहिए हमारे चैनल क्रिस फोर का टीजर कमा रहा है क्रिस फोर को एवेंजर्स की तर्च पर क्यों बनाया जा रहा है मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉले गराद के फिल्मी गलियारे में काफी समय से पूरी काइनात केवल दो लोगों को मिलाने में लगी हुई है रेतिक रोसन और दीबका पदुकोर फैन सिंदो सुपर स्टार को एक साथ देखने के लिए तरस गए है लेकिन आप उनकी मुराद पूरी हो चुकी है क्योंकि दीबका पदुकोर क्रिस रीज की अगली हिरोईन होगी अगर फिल्म में दीबका पदुकोर है तो उस मताबिक रोल भी होना चाहिए ऐसे में उनके लिए एक दमदार सुपर गल का किरदाल लिखा जा रहा है जो क्रिस की सुपर पाउर को पूरी तरह से टक कर दे सके इससे पहले क्रिस रीज में प्रिती जिंटा, प्रियंका चौपडा और कंगना नरावत दिखाई दे चुकी है ऐसे में दीबका पदोकोन के साथ फिल्म की स्टार्डम को चार चान लग जाएगा वहीं दीबका को काफी समय बाद किसी ग्लैमर्स रोर में देखा जाएगा पहले अफवात ही कि इस फिल्म को संजे गुपता डारेक्ट करेंगे लेकिन संजे गुपता ने साब कहा है कि मैं केवल इतना ही कह सकता हूँ कि मैं राइटिंग टीम का हिस्सा हूँ इसके अलावा फिल्म के बारे में जो भी फैसरा लेंगे वो राकेश रोसन लेंगे संजे गुपता ने रितिक रोसन के फिल्म काबिल का भी डारेक्शन किया था इस फिल्म में रितिक के साथ यामी गौतम लीड रोल में थे सुपर हीरो की कहानिया बच्चों में कैसे लाती हैं परिवर्तन ऐसा कहा जाता है सुपर हीरो के पास दैबिये अत्वा अध्भुत सक्तिया होती है जो लोगों और समाज की भलाई के लिए काम करती है सिनेमा जगत में ये काफी प्रचित है इने फरिस्ता भी कहा जाता है इन फरिस्तों को बच्चों से लेकर बड़े तक बहुत पसंद करते हैं जिसने बुरे लोगों को नहीं बुराई को जड़ से खत्म करने की कसम खाई थी वो कोई और नहीं भारत का पहला सुपर हीरो सक्तिमान है इसके बाद कई सुपर हीरो ने लोगों का दिल जीत लिया बॉलिवूड के सुपर हीरोज में सबसे ज़्यादा पसंद किया गए थे मिस्टर इंडिया क्योंकि वो एक साधारान इंसान से सुपर हीरो बनता है और बच्चों से बहुत प्यार करता है मिस्टर इंडिया की साधगी उसे सबसे अलग बनाती है मिस्टर इंडिया ये भी सिखाता है यदि हम खुद का आत्मिस्वास बनाए रखे तो मोगैंबो जैसे बुरी सक्तियों को आसानी से हरा सकते हैं भले हमारे पास सुपर पाउर ना हो लेकिन अपने भीतर छुपे आत्मिस्वास के पाउर को पहचानना बहुत जोरी है वैसे भारतिये सुपर हीरो में देखा जाये तो आरेमान, फ्लाइंग जट, जूनियर जी, रावन, क्रेस, मिस्टर इंडिया, सक्तिमान, तूफान इन्हें सबसे ज़्यादा पसंद किया गया है अगर बाहर के सुपर मेन की बात किया जाये तो जैसे आईरन मेन, स्पाइडर मेन, सुपर मेन, डेयर डेविल, बैट मेन, डोरे मोन, जैसे सुपर हीरोज को सबसे ज़्यादा लोगों ने पसंद किया है यही वज़ा है कि राकेश रोशन क्रिस्फोर का निर्मान करना चाहते हैं अब वो क्रिस्फोर को इंटरनेशनल लेवल की फिल्म बनाना चाहते हैं इसलिए इस फिल्म का निर्मान Avengers Inventory War की तरज पर किया जाएगा माना जा रहा है कि इस साल के अंध तक इस फिल्म का टीजर भी लॉंच कर दिया जाएगा राकेश रोशन के जगा कौन डारेक्ट कर सकते हैं क्रिश फोर और इंडिया के वो कौन से सूपर हीरोज हैं जिन्होंने किया था हम सब के दिलों पर आज हेलो दोस्तों मैं सोनी का स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल पॉलिग्राफ स्टूडियोज में दोस्तों पिछले काफी टाइम से रोशन की क्रिश फोर का इंतसार किया जा रहा है अभी इस फिल्म की स्क्रिप्ट पर काम चल रहा है स्क्रिप्ट की राइटिंग टीम में संचे गुपता भी शामिल है लेकिन हाल ही में मुंबई मुरर को दिये एक इंटर्व्यू में संचे गुपता से पूछा गया कि क्या वो क्रिश फोर भी डाइरेक कर सकते है तो उन्होंने कहा मैं केवल इतना ही कह सकता हूं कि मैं राइटिंग टीम का हिस्सा हूं इसके अलावा फिल्म के बारे में जो भी फैसला लेंगे वो राकेश रोशन लेंगे क्योंकि क्रिश उन्हीं की फ्रेंशाइसी है अब देखा ये होगा कि क्या रितिक रोशन को भी वही डारेक्ट करेंगे खेर दोस्तों ये तो थी क्रेश 4 की बात लेकिन क्या आपको याद है वो सूपर हीरोस जिनने देखकर हम बड़े हुए हैं वो सूपर हीरोस जिननोंने हमें चोटी मगर मोटी बाते सिखाई वो सूपर हीरोस जिननोंने हमें दूसरों की मदद करना सिखाया चलिए आज उनी सूपर हीरोस को याद कर लेते हैं दोस्तों शक्तिमान शक्तिमान भारत का सबसे ज़्दा देखे जाने वाला सीरियल था शक्तिमान को हर कोई अपने सबसे करीब मानता था इस सीरियल को LIMKAKA BOOK OF RECORD में भी शامل किया गया था शक्तिमान भारत का सबसे लोगप्रिया सूपर हीरो था इस किरदार को देखने के लिए बच्चों में बहुत क्रेश था और वो दिवानों की तरह इसे पसंद किया करते थे लेकिन बात में कुछ कारणों से इशो को बंद कर दिया गया और उस वक्त हम सब का दिल तूट गया उसके बाद आया आर्यमान ब्रह्मान को बचाने की रादे से आया आर्यमान बहुत ही कम समय में लोगों के दिलों में छा गया हालांकि आर्यमान को शक्तिमान से कड़ी टकर मिलती थी लेकिन इसके बावजूद आर्यमान ने अपनी अलग पहचान बनाने में कामया भी पाई और बच्चों को दिवाना कर दिया था आर्यमान के पास भी बहुत सारी शक्तिया थी जिसकी नकल बच्चे घरों पर किया करते थे हालाब के आर्यमान के कहानी अंग्रेजी फिल्म स्टार वर्स से मिलती जुलती थी फिर आया ऐसा शो जिसमें मेल नहीं बलकि फीमेल सुपर हीरो थी ऐसा पहली बार हो रहा था वो सुपर हीरो जो मुमकिन को नामुमकिन कर देती थी और ना मुम्किन को मुम्किन अब तक तो आप समझी गए होंगे कि मैं सोन परी की बात कर रही हूँ दोस्तों इस सीरियल ने टीवी की दुनिया में काफी नाम कमाया और जम कर धूम बचाई सीरियल की लोग पुरियता का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि इस सीरियल को कई भाशाओं में दिखाया जाता था इस सीरियल में अच्छाई और बुराई के बीच की जंग को दिखाया गया था जिससे सब को सीख तो मिलती ही थी साथ ही एंटर्टेंबेंट भी होता था दोस्तों वो हमारी सूपर हीरोस की दुनिया जहां हम उन जैसा बनने की कोशिश किया करते थे और मेरे एक दोस्त ने तो शक्तिमान का कॉस्चुम भी लिया था और वो उसे पहन कर खूद को शक्तिमान समझ लेता था क्रिस फोर और फाइव को बनाने को लेकर राकेश रोसन ने जो सोच लगाई है क्या वो रिकार्ड तोड सकती है तलाक के 6 साल बाद क्यों साथ आये रितिक और सुजेन खान हिंदी सिरेमा की अब तक की सबसे बड़े बजट की फिल्म क्यों होने जा रही है क्रिस फोर और क्रिस फाइव क्रिस फोर को अंग्रेजी में बनाने की प्लानिंग क्यों की जा रही है मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉले गर्याद के फिल्मी गलियारे में राकेश रोसन नई फिल्म ला रहे हैं क्रिस फोर और पाइव राकेश रोसन ने 2003 में कोई मिल गया से शुरुआत की थी बाद में इसकी दो सिक्वल फिल्में क्रिस 2006 और क्रिस 3 2016 में आई इसी क्रिस रीज में ताजी हलचल हो रही है डारेक्टर राकेश रोसन ने घोस्रा कर दी है कि वे एक साथ दो फिल्में बनाने जा रहे है फिर से लिखे गए है और इनका अस्तर रितिक के फिल्म वार के बरावन ले जाने का फ्रैस्टा किया गया है बदाया जा रहा है कि सीनियर रोसन ने अपने इस फिल्म का बजट 2500 क्रोन रूपए के करीब रखा है और ये हिंदी सिनिमा की अब तक की सबसे बड़ी बजट की फिल्म होने जा रहे है यही नहीं क्रिस 4 का अंग्रेजी संस्क्रण भी बनेगा और इस बार इसका लोग पूरी तरह इंटरनेशनल बजार के मुताबिक रखा जाएगा क्रोना की वज़ा से क्रिस 4 और क्रिस 5 की कहानी में और भी चेंजिस किये जा रहे है मेकर्स क्रोना का फायदा उठा करके इसके स्क्रिप्ट को आउट टाइट कर रहे है और इसका स्कीन प्ले कहा जा रहा ही कुछ सीन का फिर से लिखा जा रहा है क्रोणा की वज़ा से सब लोग घरों में बंद हैं, क्योंकि अगर 2021 देखना है, ते 20 दिन घर में ही बिताना पड़ेगा, इसी समय रितिक रोश्चन एक इंस्टाग्राम पर पोस्ट करते हैं, इस पोस्ट में एक फोटो है और साथ में लंबी चौणी प्यारी बाते हैं, उस इस फोटो पर नजर आ रही है रितिक की एक्स वाइफ सुजयन खान, वो वापस रितिक के साथ आ गई है, अगले 21 दिनों के लिए, ताकि इतने लंबे समय तक उनकी दोनों बच्चे मम्मी या पापा से मिल लिए, पहले रितिक का वो इंस्टाग्राम पोस्ट देखिए, फिर हम इसमें लिखी बातों को शाट में समझाते हैं, बेसिकले अपने इस फोट में रितिक पता रहे हैं कि एक पिता के तौर पर इस देश बापी लॉकडाउन के दौरान अपने बच्चों के साथ ना रह पाने के बारे में कोश सोच भी नहीं सकते, एक माता पिता जो अ मेरी पूर पतनी की तस्वीर है, जिन्होंने टेंप्रेरी तौर पर अपना घर छोड़ दिया है, ताकि हमारे बच्चों को अनिश्चित काल तक हम दोनों में से किसी एक से अलग ना रहना पड़े हैं, थैंक्यू सुझे इतनी मदद के लिए, हमारी जर्नी को समझने के लि दिसंबर 2000 में रितिक और सुझेन की साधिक हुए, इस कपल के दो बेटे हैं, रहान और रिदान, 2014 में रितिक और सुझेन ने आपसी सहमती से अलग होने का फैसला लिया, हाला कि दोनों अभी एक दूसरे को बेस्ट प्रेंड बताते हैं, अगर रितिक की बात करें तो, दो साल के गैब के बाद 2019 में, इनकी दो फिल्में रिलीज हुए, बिहार बेस्ट, मैथमेटिसियम अनन्द कुमार के बायपेक शुपर्थाटी, इसे क्रिटिक्स ने पसंद किया, और वार जिसमें वो टाइगर स्राफ और वानी कपूर के साथ दिखाई थे, वार 2019 की सबसे कम हिंदी फिल्म साबित हुए, अब क्रिस फोर और क्रिस आई पर काम सुरू हो गया है, क्रिस फोर का टीजर कब आ रहा है, क्रिस फोर को एवेंजर्स की तर्च पर क्यों बनाया जा रहा है, मैं आपका स्वागत करता हूँ, बॉले गरात के फिल्मी गलियारे में, काफी समय स पूरी काइनात केवल दो लोगों को मिलाने में लगी हुई है, रेतिक रोसन और दीबका पदुकोर्ण, फैंस इंदो सुपर स्टार को एक साथ देखने के लिए तरस गए हैं, लेकिन अब उनकी मुराद पूरी हो चुकी है, क्योंकि दीबका पदुकोर्ण क्रिस रीज की अगली हिरोईन होगी, अगर फिल्म में दीबका पदुकोर्ण है तो उस मताबिक रोल भी होना चाहिए, ऐसे में उनके लिए एक दमदार सुपर गल का किरदार लिखा जा रहा है, जो क्रिस की सुपर पाउर को पूरी तरह से टक कर दे सके, इस से पहले क्रिस रीज में प् इसी ग्लैमर्स रोल में देखा जाएगा, पहले अफवात ही कि इस फिल्म को संजे गुपता डारेट करेंगे, लेकिन संजे गुपता ने साब कहा है कि मैं केवल इतना ही कह सकता हूँ कि मैं राइटिंग टीम का हिस्सा हूँ, इसके अलावा फिल्म के बारे में जो भी फै इसा कहा जाता है, सुपर हीरो के पास दैबियें अत्वा अध्भुश सक्तिया होती हैं, जो लोगों और समाज की भलाई के लिए काम करती हैं, सिनेमा जगत में ये काफी प्रचित है, इने फरिस्ता भी कहा जाता है, इन फरिस्तों को बच्चों से लेकर बड़े तक बहु बॉलिवुड के सुपर हीरोज में सबसे जादा पसंद किया गए थे मिस्टर इंडिया, क्योंकि वो एक साधारान इंसान से सुपर हीरो बनता है, और बच्चों से बहुत प्यार करता है, मिस्टर इंडिया की साध्गियू से सबसे अलग बनाती है, मिस्टर इंडिया ये भी सिखाता है यदि हम खुद का आत्मिस्वास बनाए रखे तो मोगैंबो जैसे बुरी सक्तियों को आसानी से हरा सकते हैं भले हमारे पास सुपर पाउर ना हो लेकिन अपने भीतर छुपे आत्मिस्वास के पाउर को पहचानना बहुत जोरी है वैसे भारतिय सुपर हीरो मे से देखा जाये तो आरेमान, फ्लाइंग जट, जूनियर जी, रावन, क्रेस, मिस्टर इंडिया, सक्तिमान, तूफान इन्हें सबसे ज़्यादा पसंद किया गया है अगर बाहर के सुपर मेन की बात किया जाये तो जैसे आइरन मेन, स्पाइडर मेन, सुपर मेन, डेर जाते हैं, अब वो क्रिश्ट फोर को इंटरनेशनल लेवल की फिल्म बनाना चाहते हैं, इसलिए इस फिल्म का निर्वार एवेंजर्स इन्मिट्री वार की तर्ज पर किया जाएगा, माना जा रहा है कि इस साल के आंध तक इस फिल्म का टीजर भी लाउंच कर दिया जाए नमस्कार दोस्तों, मैं गरिमा सिंग, आपका दिल से स्वागत हैं हमारे चैनल बॉलिगराद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में सबसे पहले तो राके शौशन जी से हमारा एक सवाल है कि जादू कहा है? 2003 में सज्जाईदी की शुरुआत हुई थी जब हमें जादू देखने को मेरा एक दूर ग्रह से जीवधाती पर आता है जो नीले रंका है, जिसका नाम सब जादू रखते हैं वो शरीर में बढ़े लेकिन उम्र में छोटे रोहित को असीम शक्तिया देता है जिसके बाद वो गजब कर डांस करने लगता है, उसकी मसल्स बन जाती है, गजब की फाइट करता है जिसके बाद बड़ी ही बेदर्दी से उस एलियन को वापस उसके ग्रह बेच दिया जाता है जिसके बाद एक पार भी नहीं बुलाया गया हाला कि जब 2006 में इसका सीक्वल आया, तो रोही तक ने पापा के पुराने कम्प्यूटर के थो उससे संपर करने की कोशिश करता है और दूर आसमान में कहीं जादू का इस पेस शिप भी नजर आता है लेकिन उसके बाद इसका थर्ड पार्ट भी आया, लेकिन उसमें भी जादू का कोई अता पता नहीं था तो फाइनली इसका फूर्थ पार्ट आ रहा है, फूर्थ नहीं फूर्थ और फिर दोनों साथ में लेकर आ रहे हैं राकेश रोशन तो एक लीस्ट इस बार तो जादू की वापसी होनी चाहिए क्योंकि इस बाद से ना आप इंकार कर सकते हैं और ना ही राकेश रोशन जी कि कोई मिल गया जब फिल्म आई थी जितना इम्पॉर्टेंट रोल लितिक रोशन का था उतना ही important रोल था जादू का क्योंकि जादू के आने से पहले, हालांकि रितिक रॉशन की बहतीन एक्टिंग ने सबको बादे रखा था, काफी कॉमेडी भी थी फिल्म में, लेकिन जादू के आने के बादी तो फिल्म में मसाला आता है, जब टुिस्ट आता है, तो इतने इंपोर्टेंट रोल को कोई कै यहां इस बार कहा भी जा रहा है कि फिल्म की कहानी में भी राकेश रोशन चेंजिस कर रहे हैं, क्योंकि इन दिनों जो कोरोना वाइरस की वज़े से पूरे विश्व भर में तहल का मचा हुआ है, और दुनिया नस्ठ होने तक की बात कह दी गई तो ऐसी में राकेश रोश यह आइडिया काफी एक्साइटिंग रहेगा, या फिर ऐसा भी कर सकते हैं कि ग्रह से कुछ बुरे जादू आ जाते हैं, जिसके बाद जादू आता है और वो क्रिश के साथ मिलकर उन बुरे जादू से पूरी दुनिया को बचाता है, जैसा कि हमने हॉलिवूड फिल्म द जन्म ले लिया है और उसमें भी शक्तिया है, तो क्यों ना बाप बेटे की जोड़ी मिलकर पूरी दुनिया को बचाये, क्योंकि ऐसा कॉंसेट आज तक किसी फिल्म में भी नहीं लिया गया, हाला कि कार्टूनिस्ट फिल्म में असा देखने को मिला है, जो हाल ही में रनी स हुई थी दे लॉइन किंग जिसमें शारुख खान ने भी वाइस ओवर दिया था, तो इस तरह से बच्चों का ध्यान भी अपनी और काफी जादा खीच सकते हैं, क्योंकि बच्चे इन चीजों से काफी जादा एट्रेक्ट होते हैं, साथ ही साथ एक और भी शिकायत है कि की इस कृष की ड्रेस बदल दीजै, हमने कितने सारे सूपर हीरो देखे हैं, सबसे बूरी ड्रेस में क्रिश की लगती है,ची को लड़ना होता है, बहागना होता है, कलाबाज या खाने होती है, न चाने कितनी बार उस लबादे से अपना करेश गिरता-फिरता बचा होगा दूसरा इतनी गर्मिया पढ़ती है मुंबई मिली वो अपनी पत्नी नानी प्रियंका के साथ और बच्चे के साथ रहता है तो उसे हुमिडिटी नहीं होगी प्लीज यार उसकी ड्रेस बदल दीजिए इतने हमने मार्वल के सूपर हीरो दे के कितनी बहतरी ड्रेस बनाए तो कुछ अच्छी से युनीक सी ड्रेस इस बार राकेश रॉषन ला सकते हैं और यह भी सभी जानते हैं कि जो भी सूपर हीरो वाली फिल्में बनती हैं कहीना तहीं होलिवुड से ही प्रेड़न ली जाती हैं तो हमारा यही कहना है कि राकेश रॉषन यह थोड़ा गंभी जादा हॉलिवुड फिल्मों में देखा जा चुका है तीसरी फिल्म में आपने कमाली कर दिया आप म्यूटेंट लिया है अब एक्समेन मुल्वरीन का कॉनसिप्ट कहां फिट होता है एक सोलो सूपर हीरो वाले काल में कोशिश करिए कि इसे बैटमेन सिरीज की फिल्मों टारगेट करना है तो हल्क वाले मैं रिजम डाल दो खृष में आइरन मैं वाले वर लाइन अप भी बहुत अच्छे लगेंगे अब चूंकि शक्तियों के मामले में वह तो तो कुछ महां से ले लेना बस मुटेंट मतनाना और कुछ भी करना तो यह जितना भी आईडिया इतनी भी बाते ही हमने आपको बताई किया आप भी चीजों से सहमत है कितनी बातों से आप सहमत है और इसमें और क्या अच्छे चेंजिस किये जा सकते हैं स्टोरी को और इंट्रिस्टिंग बनाने के लिए आपके भी दिमाग में कुछ आईज तो जरूर होंगे तीन-तीन इसकी आप भी देख चुके हैं तो अब क्रिश 4 और क्रिश 5 में आप क्या नया देखने की एक्सपेक्टेशन कर रहे हैं वो नीचे कमेंड में ज़रूर शेयर करें हमारे साथ क्रिश 4 का टीजर कब आ रहा है? क्रिश 4 को एवेंजर्स की तर्च पर क्यों बनाया जा रहा है? मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉले गराद के फिल्मी गलियारे में काफी समय से पूरी कायनात केवल दो लोगों को मिलाने में लगी हुई है रेतिक रोसन और दीबका पदुकोण फैन सिंदो सुपर स्टार को एक साथ देखने के लिए तरस गए हैं लेकिन अब उनकी मुराद पूरी हो चुकी है क्योंकि दीबका पदुकोण क्रिस रीज की अगली हिरोईन होगी अगर फिल्म में दीबका पदुकोण है तो उस मताबिक रोल भी होना चाहिए ऐसे में उनके लिए एक दमदार सुपर गल का किरदार लिखा जा रहा है जो क्रिस की सुपर पाउर को पूरी तरह से टक कर दे सके इससे पहले क्रिस रीज में प्रिती जिंटा, प्रियंका दिखा जाएगा, पहले अफवात ही कि इस फिल्म को संजे गुपता डारेट करेंगे, लेकिन संजे गुपता ने साब कहा है कि मैं केवल इतना ही कह सकता हूँ कि मैं राइटिंग टीम का हिस्सा हूँ, इसके अलावा फिल्म के बारे में जो भी फैसरा लेंगे वो राकेश संजे गुपता ने रितिक रोसन के फिल्म काविल का भी डारेक्शन किया था, इस फिल्म में रितिक के साथ यामी गौतम लीड रोल में थे, सुपर हीरो की कहानिया बच्चों में कैसे लाती हैं परिवर्तन, ऐसा कहा जाता है सुपर हीरो के पास दैबियें अत्वा पसंद करते हैं, जिसने बुरे लोगों को नहीं, बुराई को जड़ से खत्म करने की कसम खाई थी, वो कोई और नहीं भारत का पहला सुपर हीरो सक्तिमान है, इसके बाद कई सुपर हीरो ने लोगों का दिल जीत लिया, बॉलिवड के सुपर हीरोज में सबसे जादा पसं जाता है, यदि हम खुद का आत्मिस्वास बनाए रखें तो मोगैंबो जैसे बुरी सक्तियों को आसानी से हरा सकते हैं, भले हमारे पास सुपर पाउर ना हो, लेकिन अपने भीतर छुपे आत्मिस्वास के पाउर को पहचानना बहुत जोरी है, वैसे भारतिये सुपर हीर अगर बाहर के सुपर मैन की बात किया जाये तो जैसे आइरन मैन, स्पाइडर मैन, सुपर मैन, डेर डेविल, बैट मैन, डोरे मोन, जैसे सुपर हीरोज को सबसे ज़्यादा लोगों ने पसंद किया है, यही वज़ा है कि राकेश रोसन क्रिस फोर का निर्मार करना चाहते हैं, अब हो क्रिस फोर को इंटरनेशनल लेवल की फिल्म बनाना चाहते हैं, इसी लिए इस फिल्म का निर्वार एवेंजर्स इन्मिट्री वार की तरज पर किया जाएगा, माना जा रहा है कि इस साल के आंध तक इस फिल्म का टीजर भी राकेश रोशन क्रिश फोर के साथ क्रिश फाइफ क्यों वराना चाहते हैं, और तलाग के बाद भी रितिक रोशन ने अपनी पत्नी सुजैन खान से रिष्टा क्यों नहीं तोड़ा नमस्कार दोस्तो, मैं गरिमा सिंग, आपका दिल से स्वागत है हमारे चैनल, बॉलिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में दोस्तो, SS राजा मॉली ने जब से बाहुबली के दो भाग बनाए हैं, कई फिल्मकारों का सपना रहा है कि वो ऐसी ही फिल्म बनाए राकेश रोशन ने भी अपनी हिट क्रिश सिरीज के लिए बाहुबली फॉर्मिला ढून लिया है जिहाँ बताया जा रहा है कि क्रिश 4 और क्रिश 5 को एक साथ लिखा जा रहा है और उसे एक साथ बना कर कुछ अंतराल के बाद रिलीस किया जाएगा ठीक उसी तरह जैसे बाहुबली पहले भाग को दब बिग निंग और दूसरे को कंक्लूजन के नाम से रिलीज किया गया था रितिक रोशन ने मुंबई में हुए एक कारिक्रम में हाल ही में कहा कि क्रिश फोर की तैयारियां शुरू हो चुकी है फिल्म के बारे में हालांकी वो कुछ भी कहने से बचते ही नज़र आए इस बारे में बताते हुए रितिक रोशन ने कहा कुछ नहीं बताने के लिए अभी बहुत समय है वैसे बॉलेवुट में बनते विगरते रिष्टों की कहानी तो अकसर देखने और सुनने को मिल ही जाती है लेकिन कुछ ऐसे रिष्टे भी होते हैं जो तूटने के बाद भी बने रहते हैं ऐसा ही कुछ रिष्टा है एक्टर रितिक रोशन और उनकी एक्स वाइफ सुजैन खान के बीच इन दोनों ने काफी संजीदगी से एक दूसरे से तलाक लिया था हालांकि रिष्टा कभी खत नहीं हुआ हाल ही में इस कपल के बीच में कमाल की केमिस्टरी देखने को मिली ये दोनों पूरी फैमिली के साथ वेकेशन मनाने निकले थे इस दौरान किसी फैमिली मेंबर की ही तरह सुजैन ने इस वेकेशन की फोटो शेयर की है रितिक रोशन अपने पूरे परिवार और एक्स वाइब सुजैन खान के साथ न्यू यर वैकेशन मनाने के लिए फ्रांस पहुंचे थे इस दोरान उनके दोनों बच्चे भी साथ दिखाई दिये इस ट्रिप में उन्होंने आज़ परवत में स्नो सिंग भी की और काफी मस्ती भी वहीं अब सभी इस वैकेशन से लौट आए हैं लिकिन मालूम होता है कि सुजैन इस मस्ती को काफी मिस कर जही है जिसके चलते हाल ही में उन्होंने इस vacation की बेहद शांदार तस्वीरे शेयर की हैं जिन में वो अपने ex-pati रितिक रोशन के साथ तो दिखी रही हैं साथ में कई और लोग भी नज़र आ रहे हैं इन तस्वीरों को caption भी काफी दिल्चस्प है उन्होंने लिखा है modern family, दो बेटे, एक मा और एक पिता, cousins और भाई बहन, grandparents, grand uncle auntie और दो दोस्त नए रिष्टे और खुशियों से भरा हुआ दिल इन तस्वीरों के साथ सुजैन ने बेहत खुबसूरती से नए साल की शुब कामनाई दी हैं फोटोज की बात करें तो इन में से एक में सुजैन, रितिक और कुछ दोस्तों के साथ किसी बार में दिखाई दे रही हैं तो एक अन्य में वो एक्स पती के साथ स्नोर स्कींग करती नज़र आ रही है सुजैन रितिक की बेहन सुनेना रोशन के साथ भी काफी मस्ती करती हुई दिखाई दिए इस vacation को रितिक रोशन के पिता राकेश रोशन भी अपनी वाइफ के साथ काफी Enjoy करते दिखाई दिए इन तस्वीरों और कैपशन को देखकर लगता ही नहीं कि सुजैन कभी रितिक से अलग भी हुई है बात करें इनके रिष्टे की तो सुजैन ने 1 निवेंबर 2014 में रितिक रोशन से तलाक ले लिया था इस तलाक के पीछे कोई वज़ा साफ नहीं हो पाई लेकिन कयास कई तरह के लगाए जा रहे थे उसे दोरान रितिक और कंगना रनौत का विवाद हुआ था जिसके बाद इस तलाक को इस विवाद से जोड़ कर देखा गया लेकिन तलाक के बाद भी हर मुश्किल समय में सुजैन रितिक के साथ खड़ी नज़र आई थी उन्होंने कई मौकों पर अपने एक्स पती को डिफेंट भी किया था तो दोस्तों आप कितना एक्साइटेड हैं क्रिश 4 और क्रिश 5 को लेकर नीचे कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताएं कोरोना वाइरस की वज़ा से क्या फिर से लिखी जाएगी क्रिश 4 की कहानी क्या साथ साल पहले आई फिल्म क्रिश 3 में दिखाई गई थी कोरोना वाइरस की जलक नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा सिंग आपका दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में रितिक रोशन की सूपर हिट सिरीज क्रिश फिर से एक बार सुर्ख्यों में आ गई है वज़ा है फिल्म में साथ साल पहले दिखाया गया वाइरस रितिक रोशन के पापा ने इस फिल्म की कहानी लिखी थी और इस कहानी में वाइरस अटैक एक एहम ट्रैक था फिल्म में दिखाया जाता है कि कैसे नामीबिया से शुरू हुआ एक वाइरस का असर मुंबई तक आ जाता है और लोग इस वाइरस के आतंक से मरने भी लगते हैं फिल्म में ये भी दिखाया जाता है कि मुंबई में फैला वाइरस बायलोजिकल वैपन था और इसे फिल्म में पैसा कमाने के लिए फैलाया गया था लेकिन इससे पहले कि फिल्म का में विलिन यानि की काल इसके एंटी डोड को बेचता क्रिश के पापा यानि की साइंटिस्ट रोहित इस वाइरस का एंटी डोड बना लेते हैं और इस तरह मुंबई को इसके कहर से बचा लेते हैं क्रिश्टरी उस समय की ब्लॉक बस्टर फिल्म रही थी और अब भी उसी तरह के हालाद बन चुके हैं लेकिन फर्क सिर्फ इतना है कि ये हमारी जिंदिगी से जुड़ चुका है सिर्फ फिल्मी परदे तक सीमित नहीं रह गया काफी लोग इस बात पर आरोप लगा रहे हैं कि कोरोना वाइरस भी लैब में ही तयार किया गया एक वाइरस है जिसे जान बूज कर लैब से लीक किया गया तो वहीं कुछ लोगों का ये भी दावा है कि ये बायलोजिकल वैपन साइंटिस्ट की गलतियों से लैब से निकला है कहानी चाहे जो भी हो लेकिन इस वक्त कोरोना वाइरस को लेकर माहूल काफी डरावना हो चुका है बॉलिवुड के प्रेडियूसर्स इस अबजेक्ट पर अब फिल्म बनाने को लेकर भी काफी जादा एकसाइटिड नजरा रहे हैं लेकिन अब सवाल ये उठता है कि जिस क्रिश 3 में पहले ही ऐसे मिलते जुलते वाइरस का ट्रैक दिखाया जा चुका है क्या क्रिश के अगले इंस्टॉल्मेंट में इसी पैटर्न पर कोरोना वाइरस की कहानी शामिल की जाएगी राकेश रोशन तो काफी लंबे समय से क्रिश 4 के लिए ट्राई कर रहे हैं इसकी कहानी पर लगातार काम कर रहे हैं और अब जो हालात बन चुके हैं इस लिहास से देखा जाए तो क्रिश 4 के सूपर हीरो पर कोरोना वाइरस की कहानी काफी जम सकती है अगर देखा जाए तो पिछले कुछ अरसे में रितिक रोशन का स्टारडम भी काफी बड़ा है काबिल फिल्म हो चाहे सूपर थर्टी इन फिल्मों से रितिक रोशन इंडस्ट्री के एक नए सूपरस्टार के तौर पर उभरे हैं क्रिश फोर रितिक की एक ऐसी मच अवेटेड फिल्म है जिसके लिए लोग काफी बेकरार हैं हालांकि राकेश रोशन इस बात से काफी जादा गुसा भी है कि कुछ लोग कोरोना वाइरस के नाम पर रितिक रोशन की पहली फिल्म कहोना प्यार है को इनकैश करना चाहते हैं अब साथ ही ये देखना भी काफी इंट्रेस्टिंग होगा जब कोरोना वाइरस का कहर थमेगा तब क्या राकेश रोशन क्रिश फोर की कहानी में इस खतरनाक सच्चाई और इस वाइरस को शामिल करते हैं या नहीं आपको क्या लगता है क्रिश फोर की कहानी में कोरोना वाइरस को शामिल करना चाहिए अगर इसे शामिल किया जाता है तो क्या ये फिल्म के लिए प्लस पॉइंट होगा? अगर फिल्म में दीबका पदुकोड है तो उस मताबिक रोल भी होना चाहिए। ऐसे में उनके लिए एक दमदार सुपर गल का किरदार लिखा जा रहा है। जो क्रिस की सुपर पाउर को पूरी तरह से टक कर दें सके। इससे पहले क्रिस स्रीज में प्रिती जिंटा, प्रिय प्रेमर्स रोल में देखा जाएगा। पहले अफवात ही कि इस फिल्म को संजे गुपता डारेट करेंगे। लेकिन संजे गुपता ने साब कहा है कि मैं केवल इतना ही कह सकता हूँ कि मैं राइटिंग टीम का हिस्सा हूँ। इसके अलावा फिल्म के बारे में जो भी फैस से लाती हैं परिवर्तन। ऐसा कहा जाता है सुपर हीरो के पास दैबियें अत्वा अध्भुत सक्तिया होती हैं जो लोगों और समाज की भलाई के लिए काम करती हैं। सिनेमा जगत में ये काफी प्रचित है। इन्हें फरिस्ता भी कहा जाता है। इन फरिस्तों को सुपर हीरो ने लोगों का दिल जीत लिया। बॉलिवुड के सुपर हीरोज में सबसे ज्यादा पसंद किया गए थे मिस्टर इंडिया क्योंकि वो एक साधारान इंसान से सुपर हीरो बनता है और बच्चों से बहुत प्यार करता है। मिस्टर इंडिया की साधगी उसे अलग बनाती है मिस्टर इंडिया ये भी सिखाता है यदि हम खुद का आत्मिश्वास बनाए रखे तो मोगैंबो जैसे बुरी सक्तियों को आसानी से हरा सकते हैं भले हमारे पास सुपर पाउर ना हो लेकिन अपने भीतर छुपे आत्मिश्वास के पाउर को पहचानना इन्हें सबसे ज़्यादा पसंद किया गया है अगर बाहर के सुपर मैन की बात किया जाए तो जैसे आइरन मैन, स्पाइडर मैन, सुपर मैन, डेर डेविल, बैट मैन, डोरे मोन, जैसे सुपर हीरोज को सबसे ज़्यादा लोगों ने पसंद किया है यही वजा है कि कि तरज पर किया जाएगा माना जा रहा है कि साल के अंध तक इस फिल्म का टीजर भी लॉंच कर दिया जाएगा आज की लिए बस इतना ही ये वो कुछ भारतिया फिल्में है जो सूपर हीरो के जॉनर में बनी है दोस्तों अब भावेश जोशी में भले ही सूपर हीरो वाली क बन रही है लेकिन अमेरिकी सूपर हीरो फिल्मों से प्रभावित होकर कोई पहला मुकमल इंडियन सूपर हीरो लाने वाला और कोई नहीं वो है राकेश रोशन उन्होंने दो हजार तीन में कोई मिल गया से शुरुवात की थी और उसके बाद दो फिल्मों के सीक्वल बने 2006 में क्रिश और 2016 में क्रिश 3 सबसे पहली फिल्म रोहित नाम के एक लड़के की कहानी थी जो उम्र में तो बड़ा हो जाता है लेकिन उसका दिमाग बच्चे जैसा ही रहता है और इस वज़े से उसे सभी लोग परिशान करते हैं लेकिन एक दिन एक एलियन धर्ती पर आता है वो है जादू और वो जादू रोहित को असीम शक्तियां दे कर जाता है दूसरी और तीसरी फिल्म रोहित के बेटे के बारे में होती है तुकि रोहित की मा क्रिशन की बहुत बड़ी भक्त होती है और रोहित को शक्ती दे के जाने वाले एलियन जादू का रंग भी नील इसलिए वो उसका नाम कृष्णा ही रखती है और अपने पिता की तरह ही उसमें काफी सारी शक्तिया होती है और जब वो मास्क पहन कर लोगों की मदद करने के लिए उतरता है तो उसे लोग कृष्ण कहते हैं और अब इसी कृष्ण सीरीज में ताजी हलचल हो रही है और वो पहले तो फिल्म में नवाजुद्दीन सिद्ध की देखने को मिल सकते हैं कुछ रिपोर्ट में ऐसा कहा गया है अगर उनकी कास्टिंग फाइनल है तो अभी ये तैन ही है कि वो किस रोल में नजर आएंगे अब वो सल्मान खान की किक फिल्म में विलन के रोल में थे और उ Avengers Infinity War में एक ही कहानी को दो अलग हिस्सों में बाट दिया गया था जिसमें पहला हिस्सा आच चुका है और दूसरा आएगा जैसे बाहु बली एक और दो में था आखिर दूसरे हिस्से में होगा क्या इसकी इतनी जादा excitement थी लोगों में कि बाहु बली टू ने पहली फिल्म के साथ भी कुछ ऐसा ही करने की सोच रहे हैं इन फिल्मों में सूपर हीरो के रूप में दिखने जा रहे रितिक रौशन के कॉस्ट्यूम डिजाइनर और स्टाइलिस गेविन मिगेल हो सकते हैं इन्होंने ही क्रिस 3 में कंगना के केरेदार काया के कपड़े डिजाइन किये जो रबर लेक्टेक्स से बनाए गए थे इन दोनों फिल्मों के स्टन्ट और स्पेशल इफेक्ट्स के लिए इंटरनेशनल क्रू को बुलाए जाएगा अब देखना होगा कि राकेश किन हॉलिवूट फिल्म के क्रू को बुलाते हैं क्योंकि क्रिस 3 के वी एफेक्स तो उ उसके लिए किसी नई हिरोईन को जरू लाया जाएगा क्रिश 4 की रिलीज जेट की घोशना भी राकेश रोशन ने कर दी है वो 2020 के क्रिस्मस पर इसकी रिलीज जेट का टार्गेट लेकर चल रहे हैं लेकिन ये डिपेंड करेगा कि तब किसी बड़े सूपरस्टार की फिल तो नहीं रिलीज हो रही या फिर उनकी फिल्म की शूटिंग कब तक खत्म हो जाएगी अभी दोनों फिल्मों की स्क्रिप्ट लिखी जा रही है सीरीज की पिछली फिल्मों की राइटिंग टीम में हनी इरानी रॉबिन भट राकेश रोशन सचिन भॉमिक संजय मासूम औ और आकर्श खुराना जैसे लोग रहे हैं लेकिन इस बार स्टोरी स्क्रीन प्ले और डालॉग्स किसके होंगे अभी ये कुछ नहीं पता बॉलिवुड के इकलोते सूपर हिट सूपर हीरो से इश्ग कौन लड़ाएगा? कौन सा सूपर हीरो है एक्ट्रिस के लिए पनौती और इस सूपर हीरो की हिरोईन बनने के लिए कौन सी एक्ट्रिस लगाएगी अपने करियर को दाओ पर? नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा सिंग और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल बॉलिकराद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में दोस्तों हिंदी सिनेमा में जकी शौफ से लेकर टाइगर शौफ तक के बीच तमाम एक्टरस ने सूपर हीरो बनने की कोशिश की पर सूपर हीट रहा तो बस एक सूपर हीरो यानी की कृश पर इसकी हिरोईन फिल्म कोई मिल गया से शुरू हुआ सूपर हीरो कृषण का सफर अब सिरीज की चोथी फिल्म तक आ पहुंचा है प्रितिक रोशन स्टारर इस फ्रेंचाइजी की चौथी फिल्म क्रिश फोर 2020 में क्रिसमस के मौके पर रिलीस की जाएगी लेकिन यहां मुद्दा ये उठता है कि बॉलिवुड की एक्ट्रिस के बीच कौन बनेगी क्रिश की हिरोईन दरसल पूरे मुकाबले का पैच ये है कि जो भी एक्ट्रिस अब तक क्रिश की हिरोईन बनी है उसकी परसनल या प्रोफेशनल लाइफ में भूचाल जरूर आया है पिछली फिल्म में प्रिया बनी प्रियंका चोपड़ा मा बन चुकी थी लिहाजा उनके अब हिरोईन बनने के चांस नहीं है लेकिन ट्रेट पंडित बता रहे हैं कि इस बार क्रिश की हिरोईन बनने के लिए दिपिका पाधुकोन का नाम रेस में सबसे आगे है लेकिन केट्रीना भी है कॉम्पिटीशन में क्रिश 4 के एलान की सबसे ज़ादा खुशी इस फ्रेंचाइजी के डाइ हार्ड फैंस को हो रही है डॉक्टर सन्जे महरा से शुरू हुई यह कहानी उनके बेटे रोहिट से लेकर उसके बेटे कृषना तक होते होए अब करिशना के बेटे रोहिट तका पहुची है यानि की फिल्म की कहानी अब 4 पीढी से शुरू होगी जी हाँ पिछली फिल्म याने की क्रिश 3 में क्रिशना और प्रिया ने अपने बेटे का नाम उसके बाबा के नाम पर रोहित महरा ही रखा था क्रिश 4 के रिलीज होने के वक्त ये फ्रेंचाइजी 15 साल का सफर तै कर लेगी 2003 में रिलीज हुई कोई मिल गया से लेकर अब तक क्रिश की सफलता को कैश कराने के लिए तमाम प्रेडियूसर्स ने सूपर हीरो फिल्म में बनाने की कोशिश की लेकिन दूसरा कोई सूपर हीरो बॉलिवुड के शोकीनों का दिल नहीं जीत पाया है सूपर हीरो सिरीज की आखरी फ्लॉफ फिल्म रही टाइगर श्रॉफ की फ्लाइंग जट दिल्चस बात तो ये है कि टाइगर के पिता यानी की जैकी श्रॉफ ने ही बॉलिवुड में सूपर हीरो सिनेमा की शुरुवात की थी फिल्म शिवा का इंसाफ से जोकी देश में बनी पहली हिंदी 3D फिल्म भी थी 2008 में गोल्डी बहल ने अभिशेक बच्चन को लेकर एक सूपर हीरो द्रोन गड़ने की कोशिश की थी पर 60 करोड रुपे खर्श करके भी बॉक्स ओफिस पर फिल्म ताश के पत्तों की तरह भी खर गई इसके बाद शारुख खान ने करीब 150 करोड रुपे खर्श करके खुद सूपर हीरो बनने की कोशिश की फिल्म रावन में फिल्म का बॉक्स ओफिस पर हर्श क्या रहा इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि इसके डिरेक्टर यानि कि अनुवफ सिना के साथ पांच साल तक कोई बड़ा एक्टर काम करने को तैयार नहीं हुआ जिसके बाद वो नए चेहरे के साथ अपनी फिल्म तुम का सीक्वल लेकर आए और वही माना जा रहा है कि क्रिश फोर को इस बार बाहुबली की तरज पर शूट किया जाएगा तो जाहिर से बात है कि लोगों को फिल्म से उम्मीदे काफी जादा है और राकेश रोशन ने भी कहा है कि वह फैंस को कुछ नया देना चाहते हैं लिए रितिक रोशन अपने बच्चों से भी सीख रहे हैं जी हां उन्होंने बताया था कि वह अपने बच्चों से वीडियो केम्स के जरिए विलेंस कैसे हो सकते हैं उनके बारे में नॉलिज ले रहे हैं क्योंकि ये भी माना जा रहा है कि इस बार क्रिश फोर में रितिक विलन और हीरों दोनों का रोल खुद ही प्ले करने वाले हैं और दोस्तों अगर यह सच में होता है तो यह फिल्म काफD इंट्रेस्टिंग् होने वाली है दोस्तों इन दिनों आने वाली कई बड़ी फिल्मों को लेकर जबर्दस चरजा चल रहे हैं इन्हीं फिल्मों में से एक है वृतिक रोशन की आने वाली फिल्म क्रिश फॉर्ड राकेश रोशन आजकल तेजी से क्रिश फॉर्ड की स्क्रिप पर काम कर रहे हैं हाल ही में खबर थी कि फिल्म में प्रियंका चोप्रा और क ट्रीना कैफ में से कोई एक या फिर दोनों ही फिल्म की लीर हिरोईन के तोर पर फाइनल हो सकती है इसके बाद खुद राकेश रोशन ने क्रिश फॉर्ड की स्टार कास्ट को लेकर जबर्दस खुलासा किया है निर्माता और निर्देशक राकेश रोशन ने बताया कि एक उनका रोल कितना लंबा होगा राकेश रोशन ने पहले ही प्रियंका को याद करते हुए बताया कि जब वो प्रियंका के साथ क्रिश मे काम कर रहे थे तब उन्हें नहीं लगा था कि वो इंटरनेशनल स्टार बन जाएंगी लेकिन उन्हें ये जरूर लगा था कि बॉलिवुड की नंबर वन हिरोईन हमेशा रहेंगी बता दे की हाल ही में खबर आई थी कि राकेश रोशन या तो क्रिश 4 को दो पार्ट में बनाने की सोच हैं या फिर वो एक साथ दो स्क्रिप्ट पर काम कर रहे हैं जिन में से एक होगी क्रिश 4 और दूसरी होगी क्रिश 5 माना जा रहा है कि दोनों फिल्मों की शूटिंग साथ ही साथ होगी और इसे एक साल के अंतर में ही रिलीज किया जाएगा यानि की 2020 और 2021 के स्रितिक क्रिश 4 से जुड़ी कुछ बेहत दिल्चस्प बाते दोस्तों सबसे पहले सवाल है कि आइडिया कैसे आया सूत्रों की माने तो राकेश रोशन को क्रिश 4 का आइडिया तब आया जब उन्हें उनकी पत्नी ने भगवान गनेश की एक तस्वीर दिखाई जहां भगवान गने सेक्टर्स को लाया जाएगा एक्शन के मामले में फिल्म अलग स्थर पर जाएगी ऐसा निर्माताओं का मानना है दोस्तों वहीं सूपर हिट फ्रेंचाइजी क्रिश क्रिश 3 दोनों ही फिल्में सूपर हिट रही हैं और कमाई के मामले में बॉक्स ओफिस पर धमाका किया ह लिहाज़ा क्रिश 4 को और भी बड़े स्थर पर तयार किया जा रहा है दोस्तों वहीं राकेश रोशन ने कहा था कि उनकी फिल्म में बॉली बुट की A-List हिरोईन होगी और हिरोईन का किरदार काफी दमदार होगा हाला कि निर्देशक ने अभी नाम बाहर नहीं किया है बता दे रितिक फिल्म में न्यू कमर को चाते हैं हाला कि इस फिल्म में प्रियंका का नाम फाइनल हो चुका है दोस्तों क्रिश फ्रेंचाइजी के निर्देशक राकेश रोशन का मानना है कि फिलहाल भारत में लोग फीमेल सूपर हीरो की फिल्म नहीं देखेंगे और इसी कारण से वो क्रिश फोर को हिरोईन केंदरित फिल्म नहीं बना सकते क्योंकि फैंस को वो पसंद नहीं आएगी दोस्तों वहीं इस बार विलन भी दमदार होने वाला है जहां सूत्रों की माने तो फिल्म के विलन का जैसा किरदार लिखा गया है उसमें नवाज परफेक्ट बैठते हैं राकेश रोशन और फिल्म की बाकी टीम चाहती है कि विलन का किरदार कोई दमदार एक्टर ही निभाए और ऐसे में सभी की उम्मीदें नवाज उद्दीन सिद्धी की पर आकर ठीकी है दोस्तों वहीं अगर बात करें क्रिश 4 की रिलीज डेट की तो निर्देशक राकेश रोशन ने रितिक की बहु प्रतिक्षित फिल्म और सूपर हिट फ्रेंचाइज की चोथी फिल्म क्रिश 4 की रिलीज डेट गोशना कर दी है फिल्म साल 2020 के क्रिस्मस पर रिलीज होने वाली है दोस्तों वहीं बात आई डबल धमाका जिहां हाल ही में खबर आई थी कि राकेश रोशन या तो क्रिश 4 को दो पार्ट में बनाने की सोच रहे हैं या फिर वो एक साथ दो स्क्रिप्ट पर काम कर रहे हैं जिन में से एक होगी क्रिश 4 और दूसरी होगी क्रिश 5 माना जा रहा है कि दोनों फिल्मों की शूटिंग साथ ही साथ होगी दोस्तो वहीं दो-दो एक्ट्रिस का भी नाम सामने आ रहा है जिहां इस फिल्म में दो एक्ट्रिस का नाम एक साथ नज़र आ रहा था क्रिश फोर्ड में दो एक्ट्रिसेस स्क्रीन शेयर करती नज़र आएंगी माना जा रहा है कि प्रियंगा के अलावा इस फिल्म में केट्रीना भी नजर आ सकती है हाला कि अभी इसे लेकर कुछ डिसाइड नहीं हुआ है तो उस्तो वहीं सबसे बड़ी एक्शन फिल्म बनने वाली है जिहां फिल्म क्रिश सबसे ज़्यादा कमाने वाली एक्शन फिल्मों में शामिल है और क्रिश 4 और क्रिश 5 भी ऐसा ही करेगी माना ये भी जा रहा है कि बड़े बजट पर तयार की जा रही ये फिल्म अब तक की सबसे तगड़ी एक्शन फिल्म होने वाली है दोस्तो वहीं अगर विलन की बात करें तो पिछली बार कृष्ट के विलन थे विवेक अबरोई लेकिन इस बार कृष्ट की स्टर कास्ट अभी से धमाके कर रई है और माना जा रहाए कि कृष्ट 4 के विलन के लिए नौजद्दीन सिद्धी को अप्रोच किया गया है और उन्होंने हाँ भी कर दी है दोस्तो गौर तलब है कि नवाजुद्दीन सिद्धी की इससे पहले भी सलमान खान को किक और बजरंगे भायजान में खा चुके हैं दोस्तो क्रिश्ट 3 2013 की बॉलिवुड की सूपर हीरो क्रिश्णा की विज्ञान कल्पना फिल्म है फिल्म के निर्माता निर्देशक राकेश रोशन है फिल्म कोई मिल गया 2003 के नायक रोहित और क्रिश्ट 2006 के सूपर नायक क्रिश्णा की कहानी को आगे बढ़ाती है इसकी दोनों पूर फिल्मों ने अच्छी सफलता प्राप की थी फिल्म को पहले 3D प्रारूप में जारी करना तै किया था हालांकि समय की कमी के कारण इसे 3D में रुपांतरित किये बिना राकेश रोशन ने बाद में पुस्टी की कि फिल्म को केवल टूडी में ही जारी किया जाएगा फिल्म विश्वर में 1 नवेंबर 2013 को जारी की गई क्रिश 3 को समालोचकों से सकरात्मक समिक्षाएं मिली हैं फिल्म में रृतिक रोशन ने च्रिपल रोल अदा किया था और फिल्म ने 240 करोड़ 50 लाग का कारोबार किया था पिछली फिल्म में आपने देखा सिध्धान तार्य को हडाकर क्रिश अपने पापा रोहित महरा को उसकी कैट से चुड़ा कर घर ले जाता है इस फिल्म के कहानी यहीं से शुरू होती है क्रिश यानी क्रिश महरा अब अपनी दुनिया में लोट आया है जहां वो अपनी खुबसूरत पत्नी प्रिया महरा के साथ बहुत खुश है रोहित भी अब अपने बेटे बहु के साथ रहे कर अपने प्रियोग जारी रखे हुए है प्रिया एक न्यूस चैनल में एंकर है और क्रिशना किसी नोकरी पर टिक ही नहीं पाता क्रिश हर उस जगे मोजूद हो जाता है जहां किसी मुसीबत में फसे इंसान को उसकी जरूरत है भले ही इसके लिए उसे नोकरी से ही गायब क्यों ना होना पड़े और यही वज़़े है कि हर नोकरी पर वो चन्द दिन ही टिक पाता है क्रिया को क्रिश की असलियत मालूम है यही वज़़े है कि उसके हर कदम पर उसका साथ देती है दूसरे ओर काल दुनिया से इंसानों को खत्म करने की नापाक साजिश रच रहा है काल ने अपने डिने और जानवरों के डिने से ऐसे अमानव बनाए हैं जो उसकी तरह सोचते हैं और उसके इशारों पर चलते हैं इनी में काया यानि कंगना रनावत भी शामिल है जो काल से मिली शक्तियों के चलते पल भर में अपना रूप बदल सकती है काल दुनिया को तभा करने के लिए एक ऐसा वाइरस तयार करता है जो इनसानों को मिटाने के मकसद से तयार करवाया गया है काल के बनाए एमानव इस वाइरस को मुंबई में फैलाते हैं जहां रोहित महरा और क्रिश इस वाइरस की तोड़ खोजने में काम्याब होते हैं काल के इशारे पर काम करने वाली काया और उसके बनाए एमानव रोहित महरा और क्रिश को मारने मुंबई पहुँच जाते हैं दोस्तो खबरे थी कि इस फ्रेंचाइजी का अगला भाग क्रिश फोर जल्द ही बनने वाला है लेकिन अब खबर है कि पिता बेटे की जोड़ी में कुछ क्रिएटिव को लेकर मतभेद है इसलिए ये भाग बनने में देरी हो रही है दोस्तो सूत्र के मताबिक रितिक अपने पिता की सला नहीं ले रहे हैं रितिक के कुछ अलग विचार है कि कैसे स्क्रिप्ट होनी चाहिए और किस तरह की कास्ट इसमें काम करनी चाहिए रितिक एक अच्छे अभिनीता के रूप में सामने आये है और आज के सीनेमा को वो बहतर समझते हैं वे अपने निर्देशक पिता से चाहते हैं कि वो इस पार कुछ समझदारी वाली फिल्म बनाएं जोसे देखकर दर्शक समझ पाएं साथ ही कास्टिंग को लेकर भी उनके बीच काफी मतभेद चल रहा है दोस्तो क्रिश 4 को बाहुबली की तरश पर इसलिए बनाया जा रहा है क्योंकि जब से बाहुबली रिलीस हुई है हर फिल्म निर्माता बाहुबली को एक आइकन के रूप में देखते आ रहे हैं और इसलिए हर फिल्म मेकर चाहता है कि उसकी फिल्म बाहुबली की तरह भव्य हो। इसलिए राकेश रोशन बाहुबली वाला फॉर्मुला अपना रहे हैं। वो क्रिश 4 और क्रिश 5 दोनों को एक साथ शूट करेंगे। लेकिन क्रिश 4 को वो पहले रिलीज करेंगे। बाहुबली जैसा भव्य सेट क्रिश 4 और क्रिश 5 के लिए बनाया जाएगा। जैसा कि हमारे इंडियन मैथलोजी में हमारे बजरंग बली यानि की हनुमान जी पहले सूपर हीरो हैं। हनुमान के केरेक्चर को ही केंदर में रखकर आज तक सूपर हीरो की कलतना की गई है। परंतु इस बार लोड गनेशा के सूपर नैचुरल पावर का एडपेशन क्रिश 4 और क्रिश 5 में किया जाएगा। ऐसा गुप्त सूत्रो का मानना है। परंतु अभी तक फिल्म मेकर्स ने इस फिल्म की स्टोरी को रिविल नहीं किया है, लेकिन माना जा रहा है कि ये फिल्म भारत की सबसे बड़ी सूपर हीरो वाली फिल्म बनने जा रही है। ये वही फिल्म है जिसने फिल्म इंडस्ट्री को हॉलिवुट लेवल पर लाकर खड़ा कर दिया। रितिक रोशन एक ऐसे एक्टर हैं जो सिर्फ अभीने के लिए ही नहीं बलकि डांस के साथ साथ सूपर क्यूट स्टाइलिस्ट हीरो के रूप में जाने जाते हैं। अगर मीडिया रिपोर्ट्स की बात मानें तो कहा जा रहा है कि ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर दो हसार करोड का बिजनिस कर लेगी। और अब बॉलिवुट की गरिमा भी हॉलिवुट के सूपर नेचरल फिल्मों जैसी हो गई है। इसलिए क्रिश 4 और क्रिश 5 को लेकर कोहराम मचा हुआ है। आप लोगों को फिल्म का कितना बेसबरी से इंतजार है और आपके अकॉर्डिंग क्रिश की हिरोईन कौन होनी चाहिए। अपना जवाब मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले। और देखते रहे हमारा चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज। क्रिश 4 की शूटिंग में क्यूं हो रही है देरी। और कब से शुरू होगी फिल्म की शूटिंग। नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा सिंग और आप सभी का दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में। दोस्तों बॉलिवूड अभिनेता रितिक रोशन ने कहा कि वो जल्द ही सूपर हीरो पर आधारित फिल्म क्रिश की चौथी कड़ी पर काम शुरू करने वाले हैं। इस फिल्म की पहली कड़ी कोई मिल गया थी जिसका निर्देशन उनके पिता राकेश रोशन ने 2003 में किया था। इसके बाद 2006 में क्रिश और 2013 में क्रिश थ्री आई। रितिक रोशन ने 2017 में सूपर हीरो पर आधारित इस फिल्म की अगली कड़ी बनाने का फैसला किया। हाल ही वार फिल्म में नजर आए अभिनेता रितिक रोशन ने कहा कि वो इस फिल्म की कड़ी को लेकर काफी जादा उत्साहित है जिसे उनके पिता की खराब सेहत की वज़े से टाल दिया गया था। आपको बता दें कि रितिक रोशन ने पी टी आई भाशा से कहा फिल्म वार के बाद मैं अपने पिता के साथ बैठूंगा और सभी के साथ मिलकर क्रिश फोर पर दो बारा काम शुरू करेंगे। पापा की सेहत के मद्दे नजर हमने इस से थोड़ा किनारा कर लिया था लेकिन अब वो बहतर हैं। हम इस पर एक बार फिर काम शुरू करेंगे। से लेकर टाइगर शौफ तक के बीच तमाम एक्टरस ने सूपर हीरो बनने की कोशिश की। पर सूपर हीट रहा तो बस एक सूपर हीरो यानि की क्रिश। पर इसकी हिरोईन फिल्म कोई मिल गया से शुरू हुआ सूपर हीरो क्रिशन का सफर अब सिरीज की चौथी फिल्म तक आ पहुंचा है। रितिक रोशन स्टारर इस फ्रेंचाइजी की चौथी फिल्म क्रिश फोर 2020 में क्रिस्मस के मौके पर रिलीस की जाएगी। लेकिन यहां मुद्दा यह उठता है कि बॉलिवुड की एक्ट्रिस के बीच कौन बनेगी क्रिश की हिरोईन। दरसल पूरे मुकाबले का पैच यह है कि जो भी एक्ट्रिस अब तक क्रिश की हिरोईन बनी हैं उसकी परसनल या प्रोफेशनल लाइफ में भूचाल जरूर आया है। प्रिदी जंटा और नैस वाडिया के किसे से लेकर खुद रितिक और कंगना के किसे तो बॉलिवुड फिल्मों के फैंस को जुबानी याद हो चुके हैं। तो वहीं इसके बावजूद बॉलिवुड की हर बड़ी हिरोईन क्रिश फ्रेंचाइजी का पार्ट जरूर बनना चाहती है। पिछली फिल्म में प्रिया बनी प्रियंका चौपड़ा मा बन चुकी थी लिहाजा। उनके अब हिरोईन बनने के चांस नहीं है। लेकिन ट्रेड पंडित बता रहे हैं कि इस बार क्रिश की हरोईन बनने के लिए दिपिका पादुकोन का नाम रेस में सबसे आगे है। लेकिन कैट्रीना भी है कॉम्पेटीशन में। क्रिश 4 के ऐलान की सबसे ज़्यादा खुशी इस फ्रेंचाइजी के डाइ हार्ड फैंस को हो रही है। डोक्टर संझे महरा से शुरू हुई ये कहानी उनके बेटे रोहित से लेकर उसके बेटे कृष्णा तक होते हुए अब क्रिशना के बेटे रोहित तक आ पहुँचिया। यानि की फिल्म की कहानी अब चौथी पीडी से शुरू होगी। जी हाँ, पिछली फिल्म याने की क्रिश 3 में, क्रिशना और प्रिया ने अपने बेटे का नाम उसके बाबा के नाम पर रोहित महरा ही रखा था। क्रिश 4 के रिलीज होने के वक्त ये फ्रेंचाइजी 15 साल का सफर तै कर लेगी। 2003 में रिलीज हुई कोई मिल गया से लेकर अब तक क्रिश की सफलता को कैश कराने के लिए तमाम प्रेड्यूसर्स ने सूपर हीरो फिल्में बनाने की कोशिश की लेकिन दूसरा कोई सूपर हीरो बॉलिवुड के शोकीनों का दिल नहीं जीत पाया है। सूपर हीरो सिरीज की आखरी फ्लॉप फिल्म रही टाइगर श्रॉफ की फ्लाइंग जट। दिल्चस्प बात तो ये है कि टाइगर के पिता यानी की जैकी श्रॉफ ने ही बॉलिवुड में सूपर हीरो सिनेमा की शुरुवात की थी फिल्म शिवा का इंसाफ से जो की दे सूपर हीरो बनने की कोशिश की फिल्म रावन में फिल्म का बॉक्स ऑफिस पर हर्श क्या रहा इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि इसके डिरेक्टर यानी कि अनुवफ सिना के साथ पांच साल तक कोई बड़ा एक्टर काम करने को तैयार नहीं हुआ जिसके बाद वो नए चेहरे के साथ अपनी फिल्म तुम बिन का सीक्वल लेकर आए और वही माना जा रहा है कि क्रिश फोर को इस बार बाहुबली की तरज पर शूट किया जाएगा तो जाहिर से बात है कि लोगों को फिल्म से उम्मीदे काफी जादा है और राकेश रोश के जरिये विलेंस कैसे हो सकते हैं उनके बारे में नौलिज ले रहे हैं क्योंकि ये भी माना जा रहा है कि इस बार क्रिश फोर में रितिक रोशन विलें और हीरो दोनों का रोल खुद ही प्ले करने वाले हैं और दोस्तों अगर ये सच में होता है तो ये फिल्म काफी स्क्रिप पर काम कर रहे हैं हाल ही में खबर थी कि फिल्म में प्रियंका चोप्रा और केट्रीना कैफ में से कोई एक या फिर दोनों ही फिल्म की लीर हिरोईन के तोर पर फाइनल हो सकती है इसके बाद खुद राकेश रोशन ने क्रिश फोर की स्टार कास्ट को लेकर जबर होंगी हालांकि उन्होंने ये भी कहा है कि अभी मैं ये नहीं कह सकता हूं कि फिल्म में उनका रूल कितना लंबा होगा राकेश रोशन ने पहले ही प्रियंका को याद करते हुए बताया कि जब वो सक्रिश में काम कर रहे थे तब उन्हीं लगा था कि वो इंटरनेशन पार्ट में बनाने की सोच रहे हैं या फिर वो एक साथ दो Sbooks पर काम कर रहे हैं जिन में से एक होगी कृष 4 और दूसरी होगी कृष 5 माना जा रहा है कि डोनों फिल्मों की स्चूटिंग साथ ही साथ होगी اور इसे एक साल की अंतर में ही रिलीज किया ऐगा यानि की 2020 और 2001 के स्रितिक रोशन के क्रिश थमाके के साथ पक्का होगा दोस्तों बताया जा रहा है कि ये फिल्म अब तत की सबसे बड़ी एक्शन फिल्म होगी तो चलिए इसी बात पर जानते हैं क्रिश फोर से जुड़ी कुछ बेहत दिल्चस्प बाते दोस्तों सबसे पहला सवाल ह कैसे आया सूत्रों की माने तो राकेश रोशन को क्रिश फोर का आइडिया तब आया जब उन्हें उनकी पत्नी ने भगवान गनेश की एक तस्वीर दिखाई जहां भगवान गनेश ने क्रिश वाली मास्क पहने थी दोस्तों वहीं इस बार एक्शन और भी धमाकेदार होन दोस्तों वहीं सूपर हिट फ्रैंचाईजी कृष कृष 3 दोनों ही फिल्में सूपर हिट रही है और कमाई के मामले में बॉक्स ऑफिस पर धमाका किया है लिहाज़ा कृश 4 को और भी बड़े इस्दर पर तयार किया जा रहा है दोस्तों वहीं राकेश रोशन ने कहा था क कि उनकी फिल्म में बॉलीवुड की एलिस्ट हिरोइन होगी और हिरोइन का किरदर काफी दमदार होगा हालांकि निर्देशक ने अभी नाम बाहर नहीं किया है बता दे रितिक फिल्म में न्यू कमर को चाहते हैं हाला कि इस फिल्म मेर प्रियंका नाम फाइनल हो चुका है दोस्तो क्रिश फ्रेंचाइजी के निर्देशक राकेश रोशन का मानना है कि फिलहाल भारत में लोग फीमेल सूपर हीरो की फिल्म नहीं देखेंगे और इसी कारण से वो क्रिश फोर को हिरोईन केंदरित फिल्म नहीं बना सकते क्योंकि फैंस को वो पसंद नहीं आएगी दोस्तो वहीं इस बार विलन भी दमदार होने वाला है जहां सूत्रों की माने तो फिल्म के विलन का जैसा किरदार लिखा गया है उसमें नवाज परफेक्ट बैठते हैं राकेश रोशन और फिल्म की बाकी टीम चाहती है कि विलन का किरदार कोई दमदार एक्टर ही निभाए और ऐसे में सभी की उम्मीदें नवाज उद्दीन सिद्धी की पर आकर ठीकी है दोस्तों वही अगर बात करें करिश फॉर की रिल्इस डेट की तो निरदेश राकेश रोषन ने रृतिक की बहुप्रतिक शित फिल्म और सूपर हइट फैंचाइजे क्रिश की चौती फिल्म करिश फॉर की रिल्इस डेट गोशना कर दी है फिल्म साल 2020 के क्रिस्मस पर रिलीज होने वाली है दोस्तों वहीं बात आई डबल धमाका जिहां हाल ही में खबर आई थी कि राकेश रोशन या तो क्रिश फोर को दो पार्ट में बनाने की सोच रहे हैं या फिर वो एक साथ दो स्क्रिप्ट पर काम कर रहे हैं जिन में से एक होगी क्रिश फोर और दूसरी होगी क्रिश फाइफ माना जा रहा है कि दोनों फिल्मों की शूटिंग साथ ही साथ होगी दोस्तों वहीं दो-दो एक्ट्रिस का भी नाम सामने आ रहा है जिहां इस फिल्म में दो एक्ट्रिस का नाम एक साथ नज़र आ रहा था क्रिश फोर्ड में दो एक्ट्रिसेस स्क्रीन शेयर करती नज़र आएंगी माना जा रहा है कि प्रियंगा के अलावा इस फिल्म में केट्रीना भी नज़र आ सकती है हालां कि अभी इसे लेकर कुछ decide नहीं हुआ है तो उस्तों वहीं सबसे बड़ी action film बनने वाली है जिहां फिल्म क्रिश सबसे ज़्यादा कमाने वाली action film में शामिल है और क्रिश 4 और क्रिश 5 भी ऐसा ही करेगी माना ये भी जा रहा है कि बड़े बजट पर तयार की जा रही ये फिल्म अब तक की सबसे तगडी एक्शन फिल्म होने वाली है तो उस्तो वहीं अगर विलन की बात करें तो पिछली बार क्रिश के विलन थे विवे कोब रोएं लेकिन इस बार क्रिश की स्टार कास्ट अभी से धमाके कर रही है और माना जा रहा है कि क्रिश 4 के विलन के लिए नवाजद दीन सिद्धी को अप्रोच किया गया है और उन्होंने हाँ भी कर दी है दोस्तो गौर तलब है कि नवाजुद्दीन सिद्धी की इससे पहले भी सल्मान खान को किक और बजरंगी भायजान में खा चुके हैं दोस्तो क्रिश्ट 3 2013 की बॉलिवुड की सूपर हीरो क्रिश्णा की विज्ञान कल्पना फिल्म है फिल्म के निर्माता निर्देशक राकेश रोशन है फिल्म कोई मिल गया 2003 के नायक रोहित और क्रिश्ट 2006 के सूपर नायक क्रिश्णा की कहानी को आगे बढ़ाती है इसकी दोनों पूर फिल्मों ने अच्छी सफलता प्राप की थी फिल्म को पहले 3D प्रारूप में जारी करना तै किया था हालांकि समय की कमी के कारण इसे 3D में रुपांतरित किये बिना राकेश रोशन ने बाद में फुस्टी की कि फिल्म को केवल टूडी में ही जारी किया जाएगा फिल्म विश्भर में 1 नवेंबर 2013 को जारी की गई क्रिश 3 को समालोचकों से सकरात्मक समिक्षाय मिली है फिल्म में रुपिक रोशन ने ट्रिपल रोल अदा किया था और फिल्म ने 240 करोड 50 लाग का कारोबार किया था पिछली फिल्म में आपने देखा सिध्धान तार्य को हराकर क्रिश अपने पापा रोहित महरा को उसकी कैट से छुड़ा कर घर ले जाता है इस फिल्म की कहानी यहीं से शुरू होती है क्रिश यानी क्रिश महरा अब अपनी दुनिया में लोट आया है जहां वो अपनी खुबसूरत पतनी प्रिया महरा के साथ बहुत खुश है रोहित भी अब अपने बेटे बहु के साथ रहे कर अपने प्रियोग जारी रखे हुए है प्रिया एक न्यूस चैनल में एंकर है और क्रिश न किसी नोकरी पर टिक ही नहीं पाता क्रिश हर उस जगे मौजूद हो जाता है जहां किसी मुसीबत में फसे इनसान को उसकी जरूरत है भले ही इसके लिए उसे नोकरी से ही गायब क्यों ना होना पड़े और यही वज़े है कि हर नोकरी पर वो चन्द दिन ही टिक पाता है प्रियको क्रिश की असलियत मालूम है यही वज़े है कि उसके हर कदम पर उसका साथ देती है दूसरे और काल दुनिया से इनसानों को खत्म करने की नापाक साजिश रच रहा है काल ने अपने डिने और जानवरों के डिने से ऐसे अमानव बनाए है जो उसकी तरह सोचते हैं और उसके इशारों पर चलते हैं इनी में काया यानि कंगना रनावत भी शामिल है जो काल से मिली शक्तियों के चलते पल भर में अपना रूप बदल सकती है काल दुनिया को तबहा करने के लिए एक ऐसा वाइरस तयार करता है जो इनसानों को मिटाने के मकसद से तयार करवाया गया है काल के बनाए एमानव इस वाइरस को मुंबई में फैलाते हैं जहां रोहित महरा और कृष इस वाइरस की तोड़ खोजने में काम्याब होते हैं काल के इशारे पर काम करने वाली काया और उसके बनाए एमानव रोहित महरा और क्रिश को मारने मुंबई पहुँच जाते हैं दोस्तो खबरे थी कि इस फ्रेंचाइजी का अगला भाग क्रिश फोर जल्द ही बनने वाला है लेकिन अब खबर है कि पिता बेटे की जोड़ी में कुछ क्रिएटिव को लेकर मतभेद है इसलिए ये भाग बनने में देरी हो रही है दोस्तो सूत्र के मताबिक रितिक अपने पिता की सलान नहीं ले रहे है रितिक के कुछ अलग विचार है कि कैसे स्क्रिप्ट होनी चाहिए और किस तरह की कास्ट इसमें काम करनी चाहिए रितिक एक अच्छे अभिनेता के रूप में सामने आये है और आज के सीनेमा को वो बहतर समझते है वे अपने निर्देशक पिता से चाहते हैं कि वो इस बार कुछ समझदारी वाली फिल्म बनाएं जोसे देखकर दर्शक समझ पाएं साथी कास्टिंग को लेकर भी उनके बीच काफी मद्भेद चल रहा है दोस्तो क्रिश 4 को बाहुबली की तरश पर इसलिए बनाया जा रहा है क्योंकि जब से बाहुबली रिलीज हुई है हर फिर्म निर्माता बाहुबली को एक आइकन के रूप में देखते आ रहे हैं और इसलिए हर फिल्म मेकर चाहता है कि उसकी फिल्म बाहुबली की तरह भव्य हो। इसलिए राकेश रोशन बाहुबली वाला फॉर्मुला अपना रहे हैं। वो क्रिश 4 और क्रिश 5 दोनों को एक साथ शूट करेंगे। लेकिन क्रिश 4 को वो पहले रिलीज करेंगे। बाहुबली जैसा भव्य सेट क्रिश 4 और क्रिश 5 के लिए बनाया जाएगा। जैसा कि हमारे इंडियन मैथलोजी में हमारे बजरंग बली यानि की हनुमान जी पहले सूपर हीरो हैं। हनुमान के केरेक्चर को ही केंदर में रखकर आज तक सूपर हीरो की कलतना की गई है। परंतु इस बार लोड गनेशा के सूपर नैचुरल पावर का एडपेशन क्रिश 4 और क्रिश 5 में किया जाएगा। ऐसा गुप्त सूत्रों का मानना है। परंतु अभी तक फिल्म मेकर्स ने इस फिल्म की स्टोरी को रिविल नहीं किया है। लेकिन माना जा रहा है कि ये फिल्म भारत की सबसे बड़ी सूपर हीरो वाली फिल्म बनने जा रही है। ये वही फिल्म है जिसने फिल्म इंडस्ट्री को हॉलिवूट लेवल पर लाकर खड़ा कर दिया। रितिक रोशन एक ऐसे एक्टर हैं जो सिर्फ अभीने के लिए ही नहीं बलकि डांस के साथ साथ सूपर क्यूट स्टाइलिस्ट हीरो के रूप में जाने जाते हैं। अगर मीडिया रिपोर्ट्स की बात माने तो कहा जा रहा है कि ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर दो हसार करोड का बिजनिस कर लेगी। और अब बॉलिवुड की गरिमा भी हॉलिवुड के सूपर नैच्रल फिल्मों जैसी हो गई है। इसलिए क्रिश 4 और क्रिश 5 को लेकर कोहराम मचा हुआ है। क्रिश 4 क्रिश फिल्म की 4th इंस्टॉल्मेंट है। और क्रिश फिल्म का पहला पार्ट था कोई मिल गया। कोई मिल गया एक इंडियन साइंस फिक्षन फिल्म थी जिसे डिरेक्ट किया था राकेश रोशन ने। और उस फिल्म में राकेश रोशन का एक कैमियो रोल भी था। कोई मिल गया बॉलिवुड की पहली साइन्स फिक्षन फिल्म थी और इसके सीक्वल है क्रिश और क्रिश 3 गनेश चतूर्थी के सीजन के दौरान भगवान गनेश की मूर्ती को क्रिश के रूप में तयार देख कर फिल्मेकर राकेश रौशन इंस्पायर्ड हुए और फिर से सूपर हिट क्रिश फिल्म की फ्रंचाइजी को रिवाइव करने के लिए तयार हुए रितिक रौशन ने ट्वीट करके बड़ी एनाउस्मेंट की गनपतीज ब्लैसिंग फोर क्रिश 4 और ट्वीट के साथ एक इमेज भी शेयर की जो कि लौर्ड गनेशा की थी क्रिश के रूप में और ये इमेज शोशल मीडिया में ट्रेंड में था सवाल ये है कि क्या गनेशा का भी कुल कैमियो होगा क्रिश 4 में या नहीं डिरेक्टर राकेश रोशन ने कहा है कि क्रिश 4 में VFX और एक्षिन सिक्वेंसिस का हैवी डोस देखने को मिलेगा सूत्रों से पता चला है कि अभी तक आई फिल्म्स जैसे कि बाहु बली, 2.0, टाइगर्स जिन्दा है इन सभी फिल्म्स के बज़र्ड को क्रिश 4 पार कर जाएगी सूत्रों की माने तो फिल्म्स के एक्षिन सिक्वेंसिस के लिए राकेश रोशन ने इंटेन नैशनल डिरेक्टर हायर किये हैं अभी हाली में आये सभी फिल्म्स जैसे कि बाहु बली, बाहु बली, दे कंक्लूजन, 2.0 इन सभी फिल्मों में जबरदस्ट VFX यूज किये गए हैं और राकेश रोशन का भी यही कहना है कि इस बार क्रिश 4 में VFX का लेवल अप करना है सूत्रों की माने तो क्रिश 4 में रितिक रोशन, हीरो के साथ साथ विलेन का भी रोल निभा सकते हैं सूत्रों से पता चला है कि रितिक यिन और येंग मिन्स की पॉजिटिव और नेगटिव दोनों रोल को एक्स्प्लोर करना चाते हैं ये कनफर्म न्यूज नहीं है ये एक स्पैक्यूलेटिड न्यूज है सूत्रों की मानद तो इस फिल्म में क्रिश के अलावा जूनियर क्रिश भी दिख सकते हैं फिल्म की एक्टरस अभी फाइनल नहीं हुए अब देखना ये है कि क्रिश फोर्ड में कौन सी हीरोहिन होगी माना जाता है कि प्रियंका हो सकती है लेकिन प्रियंका कभी भी रिप्लेस हो सकती है और उनकी जगा DP का पादुकोन ले सकती है Chris Ford 2018 के लास्ट में रिलीज होगी अभी रितिक बिजी है अपने फिल्म Super 30 में जिसको डिरेक्ट किया विकास भेलने और ये एक बायोपिक फिल्म है Super 30 एक इंडियन एजुकेशनल प्रोगाम है जो कि पटना बिहार इंडिया में है अंडर दा बैनर आफ रामानुजा स्कूल आफ मैथमेटिक्स और ये 2002 में इस्टैबलिश हुआ था आनंद कुमार हर साल 30 बचे सेलेक्ट करते हैं समाच के आर्थिक रूप से पिछिड वर्की फैमिली में से और उनको ट्रेन करते हैं IIT के एक्जाम्स के लिए और हर साल वहां के 30 के 30 बचे सेलेक्ट होते हैं IIT में टाइम्स मैच्जीन ने मैथमेटिशन आनंद कुमार सूपा 30 को सेलेक्ट किया है बेस्ट आफ एज़े 2000 में न्यूजविक मैच्जीन ने मैथमेटिशन आनंद कुमार की सूपा 30 को दुनिया के चार्ज सबसे पर इंस्टिट्यूट में शामिल किया है आनंद कुमार मौलाना अब्दुलकलाम अजाद सिक्षा पुरसकार से सम्मानित किये गए हैं नौवंबर 2010 में क्रिश वोर की रिलीज डेट क्रिशमस के टाइम रखी गई है और डेट को लेके फिल्म काफी चर्चे में है माना जाता कि एक बार फिर से शारुक और रित्र के फिल्म में आमने सामने आ सकती है तैसे कि काबिल और रईस की डेट क्लैश हुई थी लेकिन एक इंटर्व्यू में राकेश वोशन ने कहा कि नहीं इस बार ऐसा नहीं होगा काबिल के टाइम मेरा मूड नहीं था शिफ्ट करने का और मैंने बहुत पहले ही फिल्म काबिल की डेट एनाउंस की थी वड़ शारुक ने सेम डेट रखी तो इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता एक इंटर्व्यू में पूछा गया कि अगर शारुक रिक्वेस्ट करते तो क्या आप रिलीज डेट शिफ्ट कर लेते राकेश वोशन ने कहा कि I don't budge my रिलीज डेट मतलब कि मैं अपना रिलीज डेट नहीं चेंज करता कहोना प्यार है 14 जैनुवरी को रिलीज हो रही थी और आमिर खान की मेला साथ जैनुवरी को रिलीज हो रही थी और शारुक खान के फ़र भी दिल है हिंदुस्तान 21 जैनुवरी को अनिल कपूर की फिल्म पूपार चार फरवरी को आ रही थी इसी distributor ने सजेस्ट किया कि मैं मेरे फिल्म को मूव कर लूँ क्योंकि रितिक न्यू एक्टर है उन distributor ने फिल्म को छोड़ दिया क्योंकि मैंने अपने release date की तारिक नहीं बदली रोशन ने कहा कि शारुक मेरे बड़े बेटे जैसे हैं जिनने मैंने King Uncle, Khoyla और Karan Arjun जैसे फिल्मों में ब्रेक दिया I don't think कि वो कुछ भी unethical काम करेंगे I don't know कि सारुक ने eventually ये date क्यों decide किया था हम आपको एक बाद फिर से याद दिला दे कि कोई मिल गया में lead role में थे प्रिटी जिंटा साथ में Bollywood की महान अभिनेत्री रेखा प्रिटी जिंटा का role सबसे पहले एश्वरे राय बच्चन को offer हुआ था लेकिन उन्होंने मना कर दिया उसके बाद ये फिल्म प्रिटी जिंटा को दी गई फिल्म 8 अगस्त 2003 में रिलीज हुई थी फिल्म की शूटिंग कसोल, नैनिता, भीमता और कैनेडा में हुआ था कोई मिल गया ने बहुत से अवर्ड रेसिव की हैं जैसे कि नैशनल फिल्म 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 फेस्टिवल इन डेनमाक और भी बहुत से 2003 के सारे रिकॉर्स कोई मिल गया फिल्म के डिरेक्टर और एक्टर्स को मिले हैं जैसे कि बेस्ट डिरेक्टर, बेस्ट एक्टर, फिल्म फेर अवर्ड, आइफा अवर्ड, स्क्रीन अवर्ड और भी बहुत से क्रिस फिल्म की थार्ड इस्टॉर में क्रिस 3 का काल तो सबको याद होगा ही उस रोल को निभाया था विवेक ओबिरोई ने काल के कॉस्ट्यूम का वेड था 28 किलो और क्रिस 3 में सबसे महिंगा कॉस्ट्यूम काल का था काल का रोल सबसे पहले अजी देवण और शारू खान को ओफर किया गया था और जब उन्होंने मना कर दिया तो बाद में ये रोल विवेक ओबिरोई को दिया गया क्रिस 3 में कंगना रनाउट ने रबल लेटेक सूट पहना है पूरी फिल्म में और उस ड्रेस को तयार करने में 45 दिन लगे आफ्टर एक्सपेरिमेंट विट 25 स्कैचिस कंगना ने फिल्म के लिए 4 किलो वेट लूज किया और डेली 2 घंटे लगते थे कॉस्ट्यूम को परफेक्टली फिट होने में क्रिस 3 के बाद कंगना और रितिक मीडिया में चाय वे थे अपने रिलेशन्स की वज़े से माना जाता है कि क्रिस 3 के सेट पे रितिक रोशन को कंगना रनाउट से प्यार हो गया था और आगे भी पर्श्यू किया था और इस बात को पब्लिक ली करने के लिए रितिक ने मना किया था कंगना को रितिक और सुजैन के डिवार्स के बाद सुत्रों से पता चला कि रितिक ने कंगना को पैरिस में प्रपोज किया था 24 में फिल्म बैंक बैंक के शूटिंग के वक्त खबर आई थी कि रितिक कंगना को इग्नोर कर रहे हैं और खबर ये भी आयते कि फिल्म की लीडिंग लेडी कैटरीना के साथ नजदी क्या बढ़ाई जा रही है कई रिपोर्टर्स के मुताबिक कंगना ने जब लाइफ में आगे बढ़ना शुरू किया तो रितिक उन्हें परिशान करते थे खरीना की नोला काई रहे हैं तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही आने वाल इंट्रेस्ट्टिंग फिल्मों के इंट्रेस्टिंग फैट्स के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें प्रेस दबेल आइकन वर मोर अपडेट्स और नॉटिफिकेशन क्यों excited है क्रिश 4 को लेकर रितिक रोशन और कौन है दुनिया का असली बैटमैन हलो दोस्तों बॉली ग्राद स्टूडियो से मैं हूं सानिया सेफी आपके सामने एक नई विजियो के साथ दोस्तों रितिक रोशन को तो सभी जानते हैं क्रिश के लिए और अब तो उनकी अगली फिल्म इस सीरीज की आने वाली है क्रिश 4 तो इस फिल्म को लेकर रितिक रोशन बहुत ही ज्यादा excited है उनका कहना है क्रिश 4 और 5 की shooting क्योंकि एक साथ हो रही है और इस फिल्म की कहानी कुछ ऐसी होने वाली है कि पूरी दुनिया देखेगी कि इंडिया का जो सूपर हीरो है क्रिश वो क्या क्या करने के काबिल है superheros के बारे में सभी जानते हो DC और मार्वल्स ने दुनिया को बहुत सारे superheros देखें लेकिन इंडिया से अभी तक जादा superheroes निकल कर नहीं आए है जो आए है वो जाधा चले नहीं है तो सबसे जाधा जो इंडियन सूपर हीरो जो चला है वो क्रिश ही है और बच्चा-बच्चा क्रिश का दिवाना है क्रिश को बहुत सारी तारीफे मिली है और इस फिल्म सीरीज की अभी तक तीन पार्ट आ चुके हैं जो फर्स था कोई मिल गया उसके बाद ये आए है तो अब सीरीज का जो फोर्ट और फिफ्ट पार्ट आएंगे उनका कहना है रितिक रोशन का कि इन पार्ट में कुछ ऐसा होने वाला है जो आज तक लोग एक्सपेक्ट ही रह करते हैं क्रिश सीरीज से वो बहुत जादा एक्साइटेड है इस फिल्म को लेकर और फिल्म के कोई स्टोरी ना रिवील करते हुए वो एक सस्पेंस बनाते हुए कहते हैं कि जब लोग इस फिल्म को देखेंगे तो मुझे यकीन है कि लोगों को ये फिल्म बहुत पसंद आएगी और इंटरनाशनल लेवल पर इस फिल्म को बहुत अच्छा रिकगनीशन मिलने वाला है जो पहले की फिल्मों को मिला है उससे कहीं जादा इस फिल्म को लोग पसंद करेंगे तो देखते हैं आखिर क्या होने वाला है इस फिल्म में ऐसा जिसको लेकर रितिक रोशन इतने ज्यादा एकसाइटेड है तो चलो दोस्तों आज मैं आपको रियल लाइफ सूपर हीरो से मिलवाती हूँ सूपर हीरो के बारे में सभी जाते हैं कि एक सूपर हीरो कौन होता है क्या करता है किस तरह की जिन्दगी जीता है और बच्चा बच्चा वाकिफ है जब भी आप सूपर हीरो का नाम लोग रहा तो बच्चा एक ना एक सूपर हीरो का नाम तो कोई ना कोई बच्चा आपको बता ही देगा तो सिर्फ और से बच्चे नहीं होते हैं जो सूपर हीरो से इतने जादा इंस्पायर होते हैं लेकिन बड़े भी होते हैं और कुछ तो ऐसे ऐसे लोग है जो इतने ज़्यादा इसपायर हो चुके हैं सूपर हीरो से कि वो अपनी रियल लाइफ भी सूपर हीरो की तरह ही जी रहे हैं जैसे कि DC का बैटमैन सब वाकिफ है DC के बैटमैन से कि किस तरह की उसकी लाइफ है और वो गौथम सिटी के लिए एक मसीहा है क्योंकि वो अपने शेहर से जो क्राइम की गंदगी है उसको साफ करने के लिए निकल चुका है और जो भी लोग क्राइम करते हैं उसके शेहर में उनको सबक सिखा देता है ठीक ऐसा ही एक एंसान है रश्या की मौसको से सिटी से रश्या की जो कापिटल है मौसको से जो के निकल चुका है बिलकुल ही बैटमैन की जो राहा है उसकी दिखाई हुई राहा पर अपने शेहर को साफ करने के लिए मैं बात कर रही हूँ रीप केंपरी नाम करता है, मेरा नाम रीपर है और इसको रीपर नाम व kadar जानते हैं और बैट मैंन का मास्क लगा बैट मैंन का केप पहन कर रातों में खौली रात में वही को दर्विद में लेगा नजर आता ह QRY B就 कॉले में खराइब में एघकर करता हैं बर निर्ट वो ड्रग्स के जो sports होते हैं जो एक धंदा बना दे जिना जो यहां पर drug dealers मिलेंगे उन सब चीजों से वो डील करता है तो इसके बारे में सबसे पहली खबर आया थी 2016 की जून में जब एक टेक्सी ड्राइवर ने रात के वक्त तकरीबन देखा था कि कोई इनसान केप पहन कर और मास्क लगा कर एक बिल्डिंग से भार आ रहा है तो उसके फॉरण के फॉरण अपना कैमरा निकाला और वीडियो बना ली वीडियो ज़ादा लमीन यह आपाई था चोटा से उसमें यह है कि बिल्डिंग से वह एक इंसान केप और उसमें निकल रहा है और जमीन पर एक बॉम फेकता है विल्कुछ सूपर हीरो स्टाइल मे तो वीडियो में कैप्चुर हुआ है कि वह निकलता हुआ रहा है और उसमें पर एक बॉम फेकता है और गाया तो टेक्सी ड्राइवर ने पुलिस डिपार्टमेंट को बुलाया और उन्होंने पताया इस तरह से देखिए एक इंसान है जो केप में घुम रहा है और उसमें पुलिस ऑफिसर्स को उस बैटमें के बारे में बताया और उसकी जो वीडियो थी वाइरल हो गई तो तभी से एक रात के अंदर ही वो इतना फेमस हो गया हर कोई जानना चाहता था क्या आफिर है कौन क्या करता है क्यों करता है इसके पिछे का मोटिव क्या है तो इस सब ब बहुत जादा क्राइम बढ़ चुका है, लोग निकल चुके हैं कुछ भी कुछ भी कर रहे हैं और हर तरफ गंदगी फ Haut गई है, मैं ये नहीं कह रहा कि जो हमारा पुलिस देपाटमेंट है और जो लो है वो अपना काम सही से कर गए हैं सब अपना काम सही से कर गए हैं ले बस उनको उठाता था, बांध कर उनको पुलीस स्टेशन के बाहर छोड़े आता था, ताकि आगे का काम सारा पुलीस कर दे, तो मतला वो कोई लॉबी ब्रेक नहीं कर रहा होता था, पुलीस की हेल्प ही कर रहा था, तो इस चीज को देखते हैं, उसमें पूरा डिक्लेयर किय कि मैं किसी के काम में टांग नहीं अडा रहा हूं, मैं बस अपना काम कर रहा हूं, तो उसके इस बात से लोग भी इतने जादा इंस्पायर हुए और पुलीस डेपार्टमेंट भी उसके साथ कोपरेट करने लग लगी, तो वो जब छोड़कर आता था, तो उसके पीछे औ अबाद में अपना ट्वीट किया था, उसमें उसने बोला कि अगर आपको ऐसे इस पॉट्स के बारे में पता है, जह इस तरह के चीज़े हो रही है, यह ऐसे लोगों के बारे में पता है, जो इस अब कर रहे हैं, तो आप मुझे बता सकते हैं, ताकि मेरी थोड़ी सी आप लेकिन काफी वक्तों तो उसने ऐसा किया, लेकन कुछ टाइब बाद उसको रिलाइस हुआ कि वो अकेले इस अब नहीं हैंगल कर सकता, क्योंकि ड्रग्स की दुनिया का अलगी लेवल होता है, लोग जब खड़े हो जाएं, क्योंकि इतने बड़े बड़े लोग इसमें ज कर सकता, तो अगर आप अपने पार्ट पर कुछ कर सकते हैं, तो प्लीज टेक ए स्टैंड, और अपने शेहर को साफ करने के लिए कुछ कीजिए, और साथ ही उसने ये भी कह था, कि अगर आप मेरी टीम जॉइन करना चाहते हैं, तो आप पूरा उसने भी बताय था, किस तर कर से कॉंटाक्ट किया जा सकते हैं, तो ये थी कहानी मौस्को के वैट मैं की, जो कि अब इतना ज्यादा एक्टिव नहीं है, जो कि उस वक्त था, क्योंकि वही दिक्कत आगी कि उसको काफी जादा हर्ट वगएरा हो गया था, तो काम वो कर रहा है, लेकिन इसना ज्यादा अक्टिव लेने कर रहा, तो दोस्तों, दुनिया में ऐसे और भी बहुत सारे लोग हैं, जो सूपर हीरो से इंस्पार होकर रियल लाइफ में सूपर हीरो का काम कर रहे हैं, और ऐसी बहुत से कहानिया मैं आपके सामने लाने वाली हूँ, आपको एक कहानी कैसे लगी, बता अपनी चे कॉमेंट सेक्शन में, और अगर आपको पता है किसी ऐसे सूपर हीरो के बारे में तो आप भी बता सकते हैं, देखते रहे हैं बॉली ग्राद स्टूडियोज को, मैं हुसानिया सैफी, जल मिलते हैं एक नई विजियो के साथ, लेकिन तब तक फ्यार बढ़ते र नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ गरिमा सिंग और आप सभी का स्वागत हैं, बॉली वुड अपडेट्स में दोस्तों, शारुखान की फिल्म जीरो और मल्यालम सूपरस्टार यश की फिल्म केजियफ ने सिनेमा घरों में दस दिन पूरे कर लिये हैं और जहां दस दिनों पहले दोनों फिल्म में पूरी जोर शोर के साथ रिलीज हुई थी तो वहीं अब एक फिल्म फ्लॉप हो चुकी है तो वहीं दूसरी फिल्म सूपर हिट लेकिन दर्शकों ने फिल्म को बुरी तरह से नकार दिया है और आपको बताना चाहेंगे कि दूसरे विकेंड यानि की रविवार को जहां जीरो ने एक करोड पचपन लाग का कलेक्शन किया तो दोस्तों वहीं KGF ने 2 करोड 10 लाग का कलेक्शन कर लिया है और दोस्तों इन सभी आकडों से साफ है कि अब साउथ की फिल्म भी जीरो से आगे निकल चकी है वहीं रोहिशेटी के सिंभा बॉक्स ओफिस पर इतना ताबर तोर प्रदशन दे रही है कि आने वाले 2-3 दिनों में जीरो के पास स्क्रीन ही नहीं बचेंगी दोस्तों आनल दिल रोह के निर्देशन में बनी फिल्म जीरो बॉक्स ओफिस पर पूरी तरह से धरशाई रही है दोस्तों वही राकेश रोशन और रितिक रोशन अपनी सबसे बड़ी फ्रेंचाइजी फिल्म क्रिश के अगले पार्ट की तयारी में जुटे हुए है क्रिश फोर की कहानियों पर लगातार काम चल रहा है और अब खबर है कि फिल्म की हिरोईन के लिए क्रिति सैनन अपना नाम फाइनल करवाने की पूरी तरह से कोशिश कर रही है दोस्तों पिछले कुछ दिनों में दूसरी बार क्रिति राकेश रोशन के आफिस में दिखाई दी और हिरोईन जो भी होगी उस पर अपना आखरी फैसला रितिक रोशन ही देंगे दोस्तों हाला की खबर ये भी है कि क्रिश फोर की लीड हिरोईन बनने के लिए कई एक्ट्रेसेज मेहनत कर रही है जहां राकेश, रोशनजी हर उस हिरोईन से मिल रहे हैं जो फिल्म में रितिक के अपोजिट काम करना चाहती है फिल्म की हिरोईन का फैसला फिलहाल तो नहीं हो रहा है अभी फिल्म की स्कृप्ट पर तेजी से काम चल रहा है और अगर बात करें क्रिति सैनन की तो बॉलिवुड में उनका सफर काफी दिल्चस्प रहा है हीरो पंती में टाइगर शोफ के अपॉजिट डेब्यू करने के बाद क्रिति सैनन अक्षे कुमार की सिंगिस ब्लिंग करने वाली थी लेकिन उन्हें रोहिश शेटी की दिलवाले ओफर हुई और क्रिति ने अक्षे की फिल्म छोड़ दी दोस्तो इसके बाद क्रिति सैनन को सलमान खान की सुल्तान ओफर हुई लेकिन यश्राज फिल्म उन्हें यश्राज टैलेट के तहट बांजना चाहता था जहाँ हर नया स्टार यश्राज के साथ 3 फिल्मे करता है और क्रेते सैनन ने सاف मना करते होए ये सपस्ट भी किया कि वो नया टैलेंट नहीं है दोस्तो इसके बाद शुशान सिंग राजपूत के साथ उनका राबता रोमांस ढूब गया लेकिन क्रेति सैनन बरेली की बर्फी के साथ एक बार फिर परदे पर चमकी दोस्तो फिलहाल उनकी अरजुन पटियाला रिलीज होने को तयार है और फिलहाल वो कार्थी कार्डियन के साथ दिनेश विजान की लुका छुपी कर रही है तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही बॉलिवूट से जुड़ी कोई भी जानकारी के लिए आप मुझे कॉमेंट सेक्षिन में सवाल कर सकते हैं लाइक और शेयर करना बिलकुल न भूले और देखते रहे हमारा चैनल बॉलिग्राद स्टोडियोज चैनल बॉलिग्राद सेक्षिन सुपरिस्टार रितिक रोसन की मोस्ट अमेटिड फिल्म क्रिस फोर और क्रिस फाइब को क्यों बनाया जा रहा है बाहवली की चर्च पर और इन दोनों फिल्मों की कहानी किस देवता की जीवन पर अधारित है मैं आपका स्वागत करता हूँ बॉली गराज की जलियारे में आज मैं बात करने जा रहा हूँ क्रिस फोर और क्रिस फाइब के बारे में राकेश रोसन बहुती समझदात और बुद्ध जीदी अभनेता और डारेक्टर और इनका हसात हमेशा इनके भाई राजेश रोसन देखे उनका म्यूजिक जो है न कमाल का होता है आखिर बात करते हैं कि रितिक रोसन को राकेश रोसन ने किस प्रकार से लॉंच किया जो रातो रात एक सुपाइश्टार बन गई रितिक रोसन की पहले फिल्म थी कहो ना प्यार है यह फिल्म जब रिलीज हुई थी तो बॉक्स आफिस के सारे रिकार तोड़ दिया और इस फिल्म ने सबसे ज़्यादा आवार्ड जीते थे उसके बाद रितिक का केरियर धीरे धीरे गिरने लगए जिसके कारण राकेश रोसन बहुत चिंटी थे अब वो सोचने लगे कि अपने बेटे का केरियर कैसे बनाया जाए क्योंकि इनके बेटे को घेर रहे थे इंडस्टी के तीन खान यानि कि आमिर खान और शारुक खान और सल्मान खान सब राकेश रोसन की दिमाच में एक बहुत अच्छा आइडिया है क्यों ना मैं अपने बेटे को सुपर नेचुलर पावर से युफ एक ऐसा हीरो सब के सामने प्रसूट करूँ जो लोगों को अच्छा लगे वैसे हमारे यहां सुपर नेचुलर पावर यानि कि सुपर हीरो की कहानिया बहुत पहले सही बिद्ध माच Mississippi की बात करें या Essence history की बात करें तो हमारे यहां सुपर हीरो सबसे पहला सुपर हीरो कौन था? बजरंगबली, हनुमान जी जिन्हों ने अपनी पूंच से लंका जला दी सबसे पहला सूपर हीरो हनुमान जी को माना जाता है वैसे हमारे देश के जिसने भी देवी देउता है सभी में सूपर हीरो वाली सक्तियां पाई जाती है और उसके बाद सूपर हीरो वाली इमेज अगर किसी में दिखती है तो वो है क्रिस्ट निकन है या अगर क्रिस्ट लीला को जहां से देखें उनके बच्पन की जितनी भी लीलाएं है वो सब किसी सूपर हीरो से कब नहीं है और उसके बाद अगर किसी देखताओं में ये सारी सक्टियां पाई जाती हैं तो हमारे भोले संकर के सुपुत्र गरेश भी है जिन्होंने बच्पन में ऐसी ऐसी लीलाएं रची हैं कि जिन्हें देख करके आप सिर्फ हसे रहे हैं अब राकेश रोसन का मन गरेश को देख करके उनके लड़ों को नहीं उनकी लीला को देख करके उनको लगा क्यों ना गरेश की लीलाओं को ले करके एक फिल्म बनाई जाए तो ही उनके मन में ये ख्याल आया कि अगर हम गरेश की कहानियों को क्रिस फोर और क्रिस फाइप में डाल देते हैं तो हमारा भारतिय समाच अपने आप इस भारतिय सिनेमा से कनेक्ट हो जाएगा क्योंकि हमारे रीत रिवाच और हमारी परंपराओं में आज भी हमारे भगवान मौजूद हैं हमारे रग रग में बसे हुए हैं इसलिए राकेश रोसन ने गरेश को आधार बना कर क्रिस फोर और क्रिस फाइप की कहानी लिखना शुरू कर दिया है अब उनका मानना है कि जिस प्रकार से गरेश ने राक्षशों और बुराईयों के खिलाफ एक मुहीद छेनी थी उसी प्रकार से उनका बेटा रर्थिक रोसन क्रिस ने क्रिस बनकर क्रिस फोर और क्रिस फाइप में आएगा उन बुराईयों का नास करेगा और सबसे ज़्यादा बड़ी बात तो यह है इस फिल्म की जादू जादू फिर से आवा आपस आने वाला है उस जादू के जरिये ही रितिक रोसन को यह आभास होगा कि उनके अंदर गरेश जी वाली सक्तियां मौजूद है यानि कि जिस प्रकार से हन्मान जी को पता ही नहीं था उनके पास बहुत सारी सक्तियां है उसी प्रकार से क्रिस फोर में रितिक रोसन को पता ही नहीं होगा उनके पास इतनी सारी सक्तियां वेसे अगर बात किया जाए यह जो रितिक रोसन की यह जो फिल्में है कोई भी लगया क्रिस और क्रिश्टू यह सारी फिल्में हीट क्यों भी इसके हीट होने के पीछे बहुत बड़ी वजा है इसकी स्टार कास्ट और कहानी और इसका म्योजिक जैसे कि कोई मिलगया देखा जायते कोई मिलगया में इतने बड़े-बड़े कलाकार थे उनका उन फिल्म में होना ही अपने आपने फिल्म को हिट बना देता है जैसे कि रेखा रेखा कौन ही जानता है रेखा की अदावों से कौन प्रफावित नहीं है जब रेखा ने आमित बच्चन को बांध लिया था तो हमकी सीच हैं हमारी दरसा क्या है फिर उनकी एक फिलिम में थे भाई नसरुदीन साह उनका अवने तो इतना लाजवाब है कि लोग कहते हैं कि नसर दिन साहब अपने रुवे से अवने करते हैं लाजवाब वाह और सबसे बड़ी बात है कि हमारी सुंद्री ने साथ दिया था प्रियंका चौपड़ा आजकल जो विदेशों में एक विदेशी के साथ रन्वेलिया खेलती है वो ऐसे देखा जाए तो राकेश रोसन की जो भी फिल्में बनी है वो सारी बॉक्स आफिस पर सुपर हिट रही है चाहे वो करन अर्जुन हो या फिर जूली रही हो या फिर क्रिस हो या फिर कोई मिल गया है क्योंकि राकेश रोसन के अंदर एक समझदारी है वो दिमाग के साथ साथ दिल का भी प्रयोग करते हैं क्योंकि हमारा देश जो है न वो बहुत इमोशनल है तो राके सोचन को ये बहुत अच्छी तरह से पता है कि अगर फिल्म की कहानी में इमोशन्स को डाला जाए और रिस्टों को एहलियत दिया जाए तो फिल्म जरूर बॉक्स आफिस पर भमाल मचाएगी यही कारण है कि क्रिस और कोई मिल गया में बाप बेटे के रिस्टों को दिखाया है कि किस प्रकार एक बेटा अपने बाप के लिए सब कुछ कर सकता और मा और बेटे के प्रेम को दिखाया गया है कि एक मा अपने बेटे के लिए क्या क्या नहीं कर सकती कितना कश्ण जेलती है और हमेशा एक मा को उसका बेटा छोटा ही लगता है कितना ही बड़ा क्यों ना हो जाए यही कारफ भूची अगर आप फिल्म को देखेंगे तो आप पाएंगे कि भारतिय संस्क्रिटी में जो रिस्तों के लेकर इंपॉर्टन्स दी गई है वो सारी चीजें आपको राकेश रोसन्स की इन फिल्मों में आपको देखने को मिनेगे आईए हम बात करते हैं कि क्रिस फोर और क्रिस फाइप में ऐसा क्या करने जा रहे हैं राकेश रोसन्स सबसे पहली बात इन दोनों फिल्मों को हॉलिवूड लेवल का बनाया जा रहा है और दूसरी बात जिस प्रकार से बाह वली की दोनों स्रीज को एक साथ सूट किया गया था उसी प्रकार से क्रिस फोर और क्रिस फाइब को सूट किया जाएगा अब देखना ये दिल्चस्प होगा कि इन दोनों फिल्मों में क्या किर्टी सिनन को लिया जाएगा या फिर किसी तीस्वी हिरोईन को कास लिया जाएगा और सबसे बड़ा प्रस्में जो सब की जेहन में खलबली पैदा कर रहा है वो है भाई हमारे भाई नवाजुदीन सिद्धी फिल्मी गलियारों में ये परिचर्चा है इस बार इन दोनों फिल्मों के मुख बिलन होंगे नवाजुदीन सिद्धी नवाज जब भी परदे पर आते हैं तो ला जवाब अभने करते हैं नमाज की आप को इतने मुठा करके देखी जी कहीं से वो अभिने में किसी से कम नहीं जबकी नमाजुदीन सिद्धिकी में अपने कैरियर में बहुत संघर्ट किया है गाट तक की नोकरी की हम जो में पहले वो छोटे-छोटे रोल करते थे उन्होंने खुद अपने बनाना है तो आपको संघर्ट करना ही पड़ेगा उन्होंने हमेशा कर्म को इंपॉटेंस दिया है और साथ ही एक बहुत बहुत कराना जवाब दिया है कि देखिए अगर आप में टैलेंट है तो आपको किसी स्टार का बेटा या किसी स्टार का भाई होनी कोई जोड़ते ह और उन्होंने इसको प्रूब किया है कि टैलेंट किसी की रोकने से रोक नहीं सकता और कभी न कभी उस बीज की तरह पिर्थभी को फारते हुए उपर निकलेगा और उसमें स्टार होंगे वो खराबरा होगा और दूसरों को जीवन देगा वही ना जो दिन सिद्ध की निक उन्होंने एक इंटेंस अब ने किया उनका संबाद बोलने का तरीका अगर आप किक देखेंगे तो उन्होंने सलमान खान को भी पीछे चोड़ दिया वैसे नवाज तो नवाज लेकिन सबसे बड़ी बात है कि इस बार रितिक रोसन क। फूर और क्रिस्टफाइप में ऐसा नया क्या होगा मैं तो यह कहता हूं कि जब क्रिस्ट को रिलीज होगी ना तो लोग पागल हो जाएंगे बाई कल ही क्रिस्टाइब कर दो क्योंकि राकेश वोसन एकदम बैड़ गए हैं उस कहानी को लेकर जो कहानी लोगों के दिलोक में बहुत सदियों से बसी हुई वो फिर से इतिहास के पन्नों को पलटना चाहते हैं फिर से दिखाना चाहते हैं कि इतिहास की बाते आज भी जिन्दा हैं अगर आप ध्यान से अपने इतिहाद को अपने संस्किती को पढ़ेंगे तो आपके पास कहानियों की कमी नहीं हो आपको बाहत जाकने की जरूत नहीं है आपको विदेती फिल्मों का रिमेक बनाने की जरूत नहीं है हमारे पास आरेड़ी बहुत सारी कहानिया हैं जिन पर बहुत अच्छी फिल्में बनाई जा सकती है और इसका सीधा जबाब है रितिक रोसंग की फिल्म कोई मिल गया वैसे ये सब कमाल राकेश रोसंग का ही है क्योंकि ज्यादा तर राकेश रोसंग की द्वारा नितेशित फिल्में ही रितिक रोसंग की ही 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 बाखी सब फिल्मों में उतना कमाल नहीं कर पाएं पदा नहीं जब कि रितिक रोसंग बहुत टैलेंटेड अभनेता अभी उनकी आने वाली जो फिल्म है वो सुपर थर्टी है जो कि उसके लुक को देखकर यह लगता है कि रितिक रोसंग उसमें कमाल का अभने किया है कि वैसे मुझे रितिक रोसंगी सब सेची फिल्म लगती है गुजारे उन्होंने जो अभने किया है कमाल का मैं सब्सक्राइब किया है हम अलब गजारिस फिल्म है इसको जिसका निर्देशन संज्य लीला ऑभनसाली ने किया था वह एक प्रकार की कल्ड़ मनें हर सिनेमा करने वाले चात्र को या हर फिल्म देखने वाले दर्सक को उस फिल्म को गौर्ड से देखना चाहिए कि रिटिक ने क्या अब ने किया हुआ वह इसी फिल्म हमारे देखने बंती ही और इस ले भी बंती कि हमारे यहां वैसे दर्सक ने वैसे छोड़िये कोई नहीं अगर आप पास समय मिलेते एक बार मेरी गुजारिस है या आप गुजारिस फिल्म जरूर देखते गाए वैसे मेरा मनना है कि क्रिस फोर और क्रिस आएगी वो धमाल ही मचाएगी जैसे बाव बली और बाव बली टू ने मना बचाया था मेरा तो यह भी मानना है कि क्रिस पोर और क्रिस फाइब बाव बली टू का रिकार तोड़ देगी और दंगल को भी पीछे कर देगी क्योंकि इन दोनों फिल्मों के लिए अभी से ही आके सोसन पूरी तरह से तैयारी कर रहें इसलिए इसकी सूटिंग में देरी हो रही है लेकिन कुछ कुछ चीजों के लेकर कि धीरे धीरे इनकी घुस्वाएं शुरू हो गई अब चलिए देखते हैं इस फिल्म की सूटिंग कब शुरू होती है वैसे आपका क्यान मान है जब इस दोनों फिल्में रिलीज होंगी तो बॉक्स आफिस तक कितनी करोन तक का बिजनिस करते हैं मेरा तो मानना है कि दोनों फिल्में आराम से अगर मिला दिया जाए तो दो हजार करोन का बिजनिस तो आसानी से कर लेंगी उसकी पिस्छी रीजन है इसमें जो जो भी स् सार सौ करोनी है तो वैसे ही फिल्म सुपरिट हो जाएगी वैसे इसका क्रेट जो है अब बच्चों से लेकर के बुरों तक है हर बच्चा इसकी फिल्में देखना चाहता है क्योंकि जो बच्चे हैं उनको कार्टूर में अच्छे लगते हैं और कॉमिस पढ़ने वालों के ल क्या बाहो बली और जंगल का रिकार्ट तोड़ देगी या नहीं आज के लिए बस इतना है आप हमें कमिट करके बताएए कि आप इन दोनों फिल्मों का कितना बेस अबेसे इंतजार कर रहे हैं क्या अजे देवगं से टककर लेने को तयार है रुतिक रोशन और कैसे डर गया मार्वल्स क्रिश 4 से नमस्कार दोस्तों मैं हूं गरिमा सेंग और आप सभी का स्वागत करती हूं हमारे चैनल बॉलीग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में दोस्तों कोई मिल गया क्रिश क्रिश 3 और क्रिश 4 क्रिश हमारे इंडिया का बॉलिवुड का एक ऐसा सूपर हीरो है जिसे राकेश रोशन ने इजाद किया और जिसके तुलना हॉलिवुड के सूपर हीरो यानि की सूपर मैन और स्पाइडर मैन से की जाती है और यह बहुत बड़ी बात है जिससे कि हर इंडियन का सीना गर्व से फूल ही जाता है। क्रिश और क्रिश 3 फैंस को बेहत पसंद आई। या यूं कहें कि क्रिश का किरदार ही फैंस के दिलों को जीत गया। दोस्तो क्रिश के बाद शायद ही किसी ने सोचा होगा कि क्रिश 3 भी बन सकती है। और जब क्रिश 3 रिलीज हुई तो फैंस की खुशी और एकसाइटमेंट का कोई ठिकाना ही नहीं रहा। क्रिश 3 से जैसे फैंस सरप्राइस हो गए तो फैंस की आशा या कहें कि ख्वाईश थी कि क्रिश 3 के बाद इसका भी सीक्वल बनाया जाए। तो आपको बता दे की फैंस की ख्वाईश को पूरा करने के लिए राकेश रोशन अपने बेटे रितिक रोशन के साथ क्रिश 4 लेकर आ रहे हैं 2020 में। की ही भूमी का निभातें नजर आएंगे वैसे दोस्तों दिसंबर के महीने में हॉलिवुड की दो फिल्में रिलीस होंगी 27 दिसंबर को अवतार 2 और 25 दिसंबर को शेर लोग हॉल्म 3 और ये भी अनुमान लगाया जा रहा है कि दिसंबर में ही मार्वल्स की ब्लैक वीडो भी रिलीस की जा सकती है लेकिन जहां अवतार 2 क्रिश 4 से पहले रिलीस की जा रही है तो हो सकता है कि 25 दिसंबर के बाद ही ब्लैक वीडो को रिलीस किया जाए ताकि उसके इंडिया के बॉक्स ओफिस कलेक्शन पर कुछ खास असर ना पड़े वैसे बात करें बॉलीवुड की तो 25 दिसंबर 2020 को ही अज्या देवगन स्टारर फिल्म जिसका टाइटल अभी डिसाइड नहीं हुआ है और उसे डिरेक्ट करेंगे सोनो के टीटू की स्वीटी के डिरेक्टर यानी की लवरंजन तो आप दोस्तो 2020 में क्रिस्मस पर किसे देखना पसंद करेंगे हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं क्या हॉलिवुट के साथ कोलाबरेशन में बनेगी क्रिश फोर्ड क्या क्रिश फोर्ड में विलिम का खात्मा करने के लिए क्रिश को लेना पड़ेगा वंडर वूमिन का सहरा नमस्कार दोस्तो मैं गरिमा सिंग और आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल बॉलिवराद स्टोडियोस की एक और नई वीडियो में कोई मिल गया क्रिश, क्रिश 3 और अब क्रिश 4 जिहां दोस्तों आपने सही सुना रितिक रोशन के पिता और क्रिश फ्रेंचाइजी के डिरेक्टर एलान कर चुके हैं कि 2020 में क्रिश्मस पर क्रिश 4 जरूर रिलीज होगी खबरे हैं कि फिल्म में रितिक रोशन, सूपर हीरो और विलन दोनों का ही रोल निभाते नज़र आएंगे सूतरो के अनुसार फिल्म में नवाजदीन सिद्धी को भी कास्ट किया गया है और किक और जीनियस जैसी अन्य फिल्मों में वो विलन की रोल में अपना कमाल तो पहली ही दिखा चुके हैं बस अब ये देखना दिल्चस्थ होगा कि कौन सा रोल निभाते नज़र आएंगे नवाजदीन सिद्धी वैसे आज के दौर में बॉलिवुड की तुलना हॉलिवुड से की जा रही है जिस तरह से बॉलिवुड की फिल्मों में टेकनलोजी और वी एफेक्स का इस्तेमाल किया जा रहा है उससे तो ये साबित होता है कि बॉलिवूड इंडस्ट्री और भारत तेजी से तरक्की की और बढ़ रहा है वहीं अगर बात करे क्रिश फोर की तो जहां प्रियंका चोपड़ा शायद ही क्रिश फोर में नजर आए तो कितना मज़ेदार हो अगर हॉलिवूड सूपर हिरोई वन्टर वूमेन को फिल्म में क्रिश के साथ रखा जाए भले ही फिल्म का बजट बढ़ जाएगा लेकिन इस हिसाब से एक इंटरनेशनल स्थर पर भी क्रिश को और बॉलिवूड को एक नई पहचाम मिलेगी दोस्तो ऐसा होना बिल्कुल मुम्किन है क्योंकि जहां हॉलिवूड फिल्मों में बॉलिवूड एक्टर्स काम कर रहे हैं तो आपको बता दे कि स्टुडेंट ओफ द इयर टू में विल स्मित नजर आ सकते हैं तो क्रिश फोर में वन्टर वूमेन क्यो नहीं दोस्तो आपके क्या खैलात है इस बारे में कि क्या क्रिश फोर में वन्टर वूमेन को क्रिश के साथ एक्शन प्लस रॉमांस करते नजर आना चाहिए या नहीं अपना जवाब मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर दे और दोस्तो अगर ऐसा सही में हो जाता है तो फिर तो य आज की वीडियो में बस इतना ही हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करना बिलकुल ना भूलें और देखते रहे हमारा चैनल बॉलेग्राद स्टूडियो क्रिश फोर को हॉलिवड मुवी की तरह बनाने का प्लैन क्यों है सूपर हीरो वाली फिल्म में सिर्फ रितिक रोशन पर ही क्यों अच्छी लगती है और फिल्म को शुरू होने में देरी क्यों हो गई नमस्कार दोस्तो मैं गरिमा सिंग और आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल बॉलेग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में दोस्तो सीक्वलो की बहार में सीक्वलो के सूपरस्टार यानि की रतिक रोशन अपनी क्रिश फ्रेंचाइजी की अपकमिंग फिल्म यानि की क्रिश फोर लेकर आ रहे हैं जिसके कारण बॉलिवुड में क्रिश फोर की चर्चा जोरो पर होने लगी है कुछ समय पहले राकेश रोशन ने गोशना भी की थी कि वो बाहुपली की तरज पर क्रिश 4 और क्रिश 5 की शूटिंग करने वाले हैं वैसे दोस्तों हाल ही में रुतिक रोशन की सालगिरा भीती है और लोगों को उम्मीदी हैं कि राकेश रोशन की तरफ से कुछ नया देखने को मिलेगा वैसे खबरे आ रही हैं कि क्रिश 4 को हॉलिवूट स्टाइल में प्रेजन किया जाएगा जैसा कि आप सभी जानते हैं हॉलिवूट में इंफिनिटी वॉर विश्व की सबसे बड़ी हिट सूपर हीरो वाली फिल्मानी जाती है और ठीक उसी तरह क्रिश 4 को भी भारत में उपाधी मिली है दोस्तों वहीं अगर सूपर हीरो वाली बात करें तो सूपर हीरो वाली बात सिर्फ और सिर्फ रितिक रोशन में ही देखने को मिलती है क्योंकि उनकी इमेज ग्रीस के गौड जैसी है चाहे वो कदकाठी हो या उनका लुक्स हो अगर आप उनको ध्यान से देखते हो तो उनमें ग्रीस के गौड जैसी छवी दिखाई देती है और शायद यही वज़े है कि भारत की जनता उनको सूपर हीरो वाली इमेज में स्विकार कर पाती है बॉलिवुड में बहुत सारे एक्टर है शायद लेकिन उनमें वो बात नहीं जिसकी वज़े से जनता उनको सूपर हीरो वाली इमेज में स्विकार नहीं कर पाती वैसे दोस्तो आज भी भारत देश हिरोरिजम में बिलीव रखता है और वैसे भी रृतिक रोशन बहुत मेहनती एक्टर है वो अपनी हर फिल्म में मेहनत करते हैं चाहे वो गुजारी शो या जोधा अगबर मतलब वो अपने अभीने के दम पर अपने नए केरेक्टर की अवधारना को हमेशा प्रूफ करते हैं और दोस्तों उनका अपना एक अलग अंदाज है अभीने करने का मतलब कि उनकी अपनी एक अलग ही अभीने शैली है वहीं दोस्तों अगर बात करें फिल्म को शुरू होने में देरी क्यों हो गई दरसल इसकी वज़य ये है कि रितिक रोशन के फादर यानि की राकेश रोशन की तब्यत खराब हो गई थी जिसकी वज़य से फिल्म शुरूर नहीं हो पाई वहीं आपको बता दू कि क्रिश फोर में रितिक रोशन के अपोजिट कृति सैनन को देखा जा सकता है वहीं अगर फिल्म की कहानी की बात करें तो बताया जा रहा है कि इस बात क्रिश फोर और क्रिश फाइफ की कहानी किसी इंडियन गोड से इंस्पाइड होने वाली है और दोस्तों ये भी माना जा रहा है कि क्रिश फोर की शूटिंग 2020 तक कम्पलीट कर ली जाएगी अब आप मुझे comment section में बताईए कि Chris 4 की कहानी आखिर किस Indian goat से inspired होने वाली है आपको क्या लगता है आप अपना जवाब मुझे comment section में दीजे और हमेशा की तरह हमारी वीटियो को like और share करना बिलकुल ना भूले और देखते रहे हमारा चैनल Polygraph Studios Chris 4 की actress का हुआ खलासा नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा और आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल Polygraph Studios की एक और नई वीडियो में दोस्तों इन दिनों बॉलेवुड की कई बड़ी फिल्मों को लेकर जबरदस चरचान वहीं इसी बीच भारत की सबसे सफल सूपर हीरो फिल्म यानि क्रिश की चोथी सीक्वल क्रिश 4 जबरदस सुर्ख्यों में आ गई है और जिसकी वजए है इस फिल्म की हिरोईन दोस्तों बीते काफी दिनों से खबरे आ रही थी कि क्रिश 4 की हिरोईन फाइनल हो गई है और ये एक्ट्रिस है क्रिटी सैनन उन्हें कई बार राकेश रोशन की दफ्तर की चकर काटते देखा गया था और जिसके बाद खबरे आई कि वो क्रिश 4 में रोल पाने के लिए काफी कोशिशे कर रही है वहीं अब जो खबर सामने आई है वो वाकई चौकाने वाली है दरसल हाल ही में एक्ट्रिस क्रिटी सैनन ने क्रिश 4 को लेकर चल रही खबरों पर बात की उन्होंने बताया कि वो इस फिल्म का हिसा नहीं है जी हाँ ना ही उन्हें फिल्म के लिए एप्रोच किया गया और ना ही उन्होंने राकेश रोशन के दफतर के चपकर काटे तरसल जिस building में राकेश रोशन का office है, उसी building में एक talent management firm भी है और कृती इसी firm में किसी काम से कहीं बार जा चुकी है और जिसके बाद क्रिश 4 को लेकर अफवाय उडी खैर ये बात तो साफ हो गई कि क्रिश में lead actress की जगा अब खाली है और कौन सी actress ये जगा लेगी इस पर अभी तक suspense बना हुआ है तो चलिए दोस्तो इसी बात पर हम आपको बता देते हैं इस mega budget film से जुड़ी कुछ दिल्चस बातें दो पार्ट में बनेगी जिहां film राकेश रोशन बाहुवली की तरह ही क्रिश को दो भागों में बनाने की प्लानिंग कर रहे है यानि कि क्रिश फोर और क्रिश वाइड और दोनों ही फिल्में एक साथ बनेगी कैसे आया idea दोस्तो सूतरों की माने तो राकेश रोशन को कृष्फोर का आइडिया तब आया, जब उन्हें उनकी पत्नी ने भगवान गनेश की एक तस्वीर दिखाई, जहां भगवान गनेश ने कृष्वाली मास्क पहनी थी धमाकेदार एक्षन जिहां फिल्म में एक्षन सीन्स कोरिग्राफ करने के लिए हॉलिवोड एक्षन डायरेक्टर्स को लाया जाएगा और एक्षन के मामले में फिल्म अलग स्थर पर जाएगी पर ऐसा निर्माताओं का मानना है सूपर हिट फ्रेंचाइजी दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं क्रिश क्रिश 3 दोनों ही फिल्मे सूपर हिट रही है और कमाई के मामले में बॉक्स ओफिस पर धमाका किया है लिहाज़ क्रिश 4 को और भी बड़े इस तर पर बनाने के लिए तेयारी की जा रही है पोस्पोन हो सकती है फिल्म जिहां फिल्हाल फिल्म की स्क्रिप्ट पर काम चल रहा है और जिसके बाद प्री प्रोडक्शन पर काम किया जाएगा और आपको बताना चाहेंगे कि फिल्म में VFX का काफी इस्तेमाल होने वाला है और लिहाज़ा फिल्म पोस्पोन हो सकती है फिमेल सूपर हीरो क्रिश फैंचाइजी के नरदेशक राकेश रोशन का मानना है कि फिल्हाल भारत में लोग फिमेल सूपर हीरो की फिल्म नहीं देखेंगे और वो इसलिए क्रिश फोर को हीरोईन के इंदरित फिल्म नहीं बना सकते क्योंकि फैंस को वो पसंद नहीं आएगी रिलीज डेट दोस्तो रितिक रोशन स्टाडर ये फिल्म 2020 क्रिस्मस पर रिलीज होने वाली है और अभी तक फिल्म के बाकी कास्ट का नाम सामने नहीं आया है लेकिन रिपोर्ट्स की माने तो क्रिश फोर में रितिक के साथ प्रियंका जोपरा की जोड़ी दिख सकती है तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपका इस वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी सवाल हो या बॉलिवुड की कोई भी जानकारी से आप रूबरू होना चाहते हैं तो आप मुझे कॉमेंट सेक्षन में कॉमेंट जरूर करें साथी वीडियो को लाइक और शेयर करना बिलकुल ना भूले हैं और देखते रहे हमारा चैनल बॉली ग्राद स्टूरियोज क्रिश फोर्ण में विलन के रूप में किसको कास्ट किया जा रहा है सूपर हीरो वाली फिल्मों का आइडिया कहां से आता है कौन बनता है इनकी इंस्पिरेशन नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा सिंग और आप सभी का स्वागत करती हूं हमारे चैनल बॉली ग्राद स्टूरियोज की एक और नई वीडियो में दोस्तों क्रिश फ्रेंचाइजी की मच अवेटिड फिल्म क्रिश 4 और 5 का जब से राकेश रोशन ने एलान किया है सभी लोग फिल्म को लेकर काफी ज़्यादा बेसबर हैं और सबसे ज़्यादा एकसाइटिड तो इस बात को लेकर है कि इस बार क्रिश 4 में विल्म का रोल कौन प्ले करने वाला है वैसे आपको बता दे कि बॉलिवुड में चल रहे ट्रेंट के मुदाबिक इस बार क्रिश 4 में विल्म के रूप में साउथ के सूपरस्टार को कास्ट किया जा सकता है क्योंकि सल्मान खान की अगर हम फिल्मों को देखे जो ब्लॉक्बस्टर रही है यानि की वॉंटेड दबंग उनमें हमने विलन के रूप में साउट के सुपरस्टार को ही देखा है कुछ इंट्रेस्टिंग देना चाहते हैं जिससे की उनका कनेक्शन उनसे बना रहे वही इस बार फिल्म से नवाजुदीन सिद्धिकी का भी नाम जोड़ा जा रहा है क्योंकि नवास में अपने बॉलिवुड करियर में अपनी एक्टिंग के जरी एक अलग ही मुकाम हासिल किया है और किक में उनके द्वारा निभाए गई विलन की रोल की तारीफे तो लोग आज तक करते हैं लेकिन इन सभी फिल्मों का आइडिया यानि कि सूपर हीरो वाली फिल्मों का आइडिया कहां से आता है कौन बनता है इनकी इंस्पिरेशन तो आज मैं आपको इस वीडियो में ऐसे पांच रियल सूपर हीरो के बारे में बताऊंगी जिनके बारे में जानना आपके लिए बेहत जरूरी है जो बनते हैं इन सूपर हीरो वाले फिल्मों के लिए इंस्पिरेशन तो सबसे पहले जिसकी मैं बात करने वाली हूँ वो है राधा कृष्णन वैलू दोस्तों इन्हें मिस्टर टीत के नाम से भी जाना जाता है और इनके दात ही इनको रियल सूपर हीरो का खिताब दिलाते हैं क्योंकि ये महज अपने दातों की वज़े से एक भारी भरकम ट्रेन को खीच सकते हैं जिसके लिए इनको कही सारे अवार्ड से भी नवाजा गया है In fact, Guinness Book of World Record के मताबिक वैलू ने 2008 में 206 टन वजन की ट्रेन को 13 फीट तक ही जा था वही जिस सूपर हीरो के बारे में अब मैं बात करने वाली हूँ वो है माइकल टिलीटो जिनने Mr. Eater के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों, इनके पेट की मोटाई एक औसत आदमी के पेट की मोटाई से दोगनी है इनकी पाचन शक्ति इतनी अद्बुत है कि ये ग्लास प्लास्टिक तो इस तरह से पचा लेते हैं जैसे कोई आम इंसान प्यास लगने पर पानी पीता है और सिर्फ इतना ही नहीं इसी के साथ अब ये साइकल, एरोप्लेन और टीवी तक पचा लेते हैं जिसकी लोग कलपना भी नहीं कर सकते इस लिस्ट में अब जो अगला नाम है वो है कैलविन रिचर्ड सन का जिनको लॉर्न विस्पर के नाम से भी जाना जाता है जी हाँ, इनके पास एक ऐसी अद्बुच शक्ती है जिसके जरिए ये जंगलों के खूनकार जानवरों से बातचीत कर सकते हैं यानि की शेर चीता जिनसे आम इंसान दूर रहकर भी इतना जादा डरते हैं ये उनके बेहद करीब जाकर उनसे बातचीत करते हैं और सिर्फ बातचीती नहीं, उनके साथ खेलते भी हैं और इस बात पर लोगों को विश्वास तक नहीं होता दोस्तो लोगों के पास आखे होती हैं और आखे होने के बावजूद भी वो अकसर दोका खा जाते हैं लेकिन रियल जिंदगी में एक ऐसा रियल सूपर हीरो है जिसको दा मैन हू कैन सी विद साउंड के नाम से भी जाना जाता है इनका नाम है Ben Underwood दोस्तो रेटीना कैंसर की वज़े से तीन साल की उम्र में ही इस बच्चे की आखे निकाल ली गई जिसके बाद इस बच्चे ने हार नहीं मानी अपनी इस कमजोरी को अपनी ताकत बना कर एक रियल सूपर हीरो का खिताब हासिल किया आस-पास की चीजों की आवाज के जरिये समझने की कोशिश की और इस महरत को हासिल किया और आज ये बच्चा अपनी जिन्दगी एक आम इंसान की तरह ही जी रहा है वहीं दोस्तों कुमकरन को तो आप सभी जानते होंगे जो केवल सिर्फ और सिर्फ सोने के लिए जाने जाते है और in fact हमारे परिवार वाले भी कई बार हमें कहते हैं कि जब हम गहरी नीन में होते हैं कि देखो किस तरह से सो रहा है जैसे कुमकरन की नीन सो रहा हो इसको कोई फर्की नहीं पड़ता कि देश समाज में क्या हो रहा है इसके पास कोई मरा पड़ा रहे इसको तो भनग भी नहीं लगने वाली आपको बता दू कि रियल जिन्दगी में भी एक ऐसा इंसान है साल 1973 से आज तक एक बार भी सोए नहीं है In fact, कहीं साइन्टिस्ट ने इनके उपर रिसर्च भी की कि आखिर इसके पीछे का रीजन क्या है लेकिन कोई भी इस रीजन को पता नहीं कर पाया कि आखिर इनके अंदर ऐसा क्या है जो ये आज तक नहीं सोए और इसके बावजूद भी इनके शरील में उसका कोई बुरा प्रभाव नहीं पड़ा तो दोस्तों ऐसे रियल हीरो सच में होते हैं जिनकी इंस्पिरेशन लेकर ये फिल्में बनाई जाती हैं जिसमें हमें सूपर हीरो देखने को मिलते हैं वैसे अगर आप किसी ऐसे शक्स को जानते हैं जो रियल में एक रियल सूपर हीरो है तो प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आप कोई content-based वीडियो मुझे सजस्ट करना चाहते हैं तो वो भी प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में उसे जरूर शामिल करेंगे और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और रेड बेल आइकन को दबाना बिलकुल मत भूलेगा ताकि जल्द से जल्द आपको हमारे चैनल की नई अपडेट्स मिलती रहें और इस वीडियो को भी लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा तब तक के लिए देखते रहें हमारा चैनल बॉलेगराद स्टूरियोज क्रिश 4 के ट्रेलर में नया क्या देखने को मिलेगा और क्रिश 5 क्या क्रिश सिरीज की आखरी फिल्म होगी नमस्कार दोस्तो मैं गरिमा सिंग और आप सभी का दिल से स्वागत है हमारे चैनल बॉलिगराद स्टूरियोज की एक और नई वीडियो में दोस्तो निर्माता निर्देशक राकेश रोशन की क्रिश 4 की शूटिंग 2019 में शुरू होनी है काफी दिनों से चल रही इन खबरों के बाद बताया जा रहा है कि फिल्म की स्टार कास्ट में कुछ ट्विस्ट होगा सूतरों की माने तो नई कहानी के प्लॉट में प्रियंका चोपड़ा के अलावा दो हिरोईनों के लिए जगा बनी है पहले फिल्म में काट्रीना कैफ के होने की भी खबरे थी लेकिन अभी कुछ फाइनल नहीं है सूतर बदाते हैं कि पिछले कुछ समय में राकेश रोशन कहीं नई लड़कियों से मिले है वो किसी फ्रेश चहरे के साथ एक स्थापिच चहरे को लेना चाहते है इनमें यामी गोतम, भुमी पैडनेकर और क्रिति सेनन भी रितिक रोशन की हिरोईन बनने की रेस में शामिल है जानकारों के अनुसार ऐसे में अब रितिक रोशन के सामने अगले साल समस्य आ सकती है कि होम प्रोडक्शन के लिए कब समय निकाले राकेश रोशन उन्हें क्रिश 4 के लिए तयार रहने का निर्देश दे चुके है 2019 में वो किसी भी दिन शूटिंग शुरू करने की घोशना कर सकते हैं इस बात को कोई नहीं जुटला सकता कि पहला मुकमल इंडियन सूपर हीरो लाने वाले कोई थे तो राकेश रोशन उन्होंने 2003 में कोई मिल गया से ये शुरुवात की थी बाद में इनकी दो सीक्वल फिल्में क्रिश और क्रिश 3 आई सबसे पहली फिल्म रोहित नाम के लड़की की कहानी थी जो उम्र में बड़ा हो जाता है लेकिन उसका दिमाग बच्चे जैसा ही रहता है और इस वज़े से उसे सब सताते हैं लेकिन एक दिन एक एलियन धर्ती पर आता है जादू वो जादू रोहित को असीम शक्तियां दे कर जाता है दूसरी और तीसरी फिल्म रोहित के बेटे के बारे में होती है च्योंकि रोहित की मा क्रिशन की भग्ध होती है और रोहित को शक्तियां देने वाले एलियन जादू का रंग भी नीला होता है इसलिए उसका नाम रखा जाता है क्रिशना अपने पिता की तरह उसमें भी असीम शक्तियां होती है और जब वो मास्क पहन कर लोगों की मदद करने उतरता है तो कहलाता है क्रिश इसी क्रिश सिरीज में ताजी हलचल हो रही है डिरेक्टर राकेश रोशन ने घोशना कर दी है कि वो एक साथ दो फिल्में बनाने जा रहे हैं क्रिश 4 और क्रिश 5 तो आपको बताते हैं कि इन दोनों फिल्मों में हमें क्या देखने को मिलने वाला है दोस्तो नवाजुदीन सिद्धी की भी इन फिल्मों में दिख सकते हैं कुछ रिपोर्ट्स में ऐसा कहा गया है अगर उनकी कास्टिंग फाइनल है तो अभी तै नहीं कि किस रोल में वो दिखेंगे चुकि सल्मान खान की किक में वो विलन बने थे तो लगाने वाले कयास लगाएंगे कि विलन के रोल में ही नवाजुदीन सिद्धी की इस फिल्म में भी नज़र आएंगे लेकिन अभी पूष्टी नहीं हुई है राकेश रोशन इन दोनों ही फिल्मों को एक साथ बनाएंगे जैसे अनुरा कश्यप ने गैंक्स ओफ वौसेपुर बनाई और दो पार्ट में रिलीज की डारेक्टर, राइटर, राकेश रोशन अपनी दोनों कृष्ट फिल्मों के साथ कुछ ऐसा ही करना चाहेंगे इन फिल्मों में सूपर हीरो के रूप में दिखने जा रहे रितिक रोशन के कॉस्ट्यूम डिजाइनर और स्टाइलिस्ट गैविन मिगन हो सकते हैं इन्होंने ही कृष्ट 3 में कंगना के किरदार काया के कपड़े डिजाइन किये थे जो रबर लेटेक्स से बनाए गए थे इन दोनों फिल्मों के स्टन्ट और स्पेशल एफेक्ट्स के लिए इंटरनेशनल क्रू बुला जाएंगे देखना होगा कि राकेश किन हॉलिवुड फिल्मों के क्रू लेते हैं क्योंकि कृष्ट 3 के विएफेक्स तो उन्होंने शारुक खान की कंपनी रेड चिली से बनवाए थे बताया जाता है कि अगली दोनों फिल्मों में एक नई एक्ट्रेस की एंटरी होगी इससे पहले क्रिश सिरीज की फिल्मों में प्रिती जिंटा और प्रियंका चोपड़ा जैसी फीमेल लीड रही है अब की कहानी क्रिश के बेटे से शुरू होगी तो उसके लिए किसी नई हिरोईन को लिया जाएगा चुकि दो फिल्मे एक साथ बन रही है तो सिरीज की बाकी फिल्मों के उलट कहीं नए चेहरे इसमें नज़र आएंगे क्रिश फोर की रिलीज डेट की गोशना राकेश रोशन ने कर दी है वो 2020 की क्रिसमस पर इसे रिलीज करने का टारगेट लेकर चल रहे है लेकिन ये डिपेंड करेगा कि तब किसी और सूपरस्टार की फिल्म तो रिलीज नहीं होगी या ये कि क्या तब तक उनकी फिल्म बन जाएगी अभी दोनों फिल्मों के स्क्रिप्ट लिखी जा रही है सिरीज की पिछली फिल्मों की राइटिंग टीम में हनी इरानी, रॉबिन वर्ट, राकेश रोशन, सचिद भॉमिक, संजे मासूम, आकर श्खुराना जैसे लोग रहे हैं लेकिन इस बार स्टोरी, स्क्रीन प्ले और डायलोग्स किसके होंगे ये अभी पता नहीं चला है लेकिन आप फिल्म को लेकर कितना एक्साइटेर हैं नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजेगा और देखते रहिए हमारा चैनल बॉलिक रादिस टूर